तो बच्चो आज हम आपके सामने एकदम ब्रैंड न्यू चैप्टर लेकर आए हैं जिसका नाम है बजटरी कंट्रोल ये चैप्टर हमें हेल्प करता है बजट का पता लगाने में बजट का सैंस क्या है मतलब क्या है बजट का मतलब है कि आने वाले कल में फ्यूचर में जो भी हमारे एकस्पैंसिस होंगे इंकम होगी उसका पहले से हम अंदाजा लगाते हैं क्योंकि हमने बात करी अंदाजा लगाना है तो future का prediction करना है अंदाजा लगाना किसी suitable basis से तो कैसे पता लगाएंगे with the help of past information तो हमें question में past information दे रखी होगी और उसके base पर हूं future का अंदाजा लगाएंगे चलिए शुरू करते हैं और बहुत ज़्यादा important chapter है यह एक्जाम में इसमें से बहुत बहुत बार पूछा जाता है काफी कुछ पूछा जाता है तो आप लोगों को बहुत अच्छे से पढ़ना है budgetary control का chapter simple है बहुत technical नहीं है इसमें लिखाए कि हमारा object है cost accounting में कि management को planning और control करने के लिए information provide करना तो information हम कैसे देंगे तो एक tool है जो हमारी planning और control दोनों में बात करता है planning मतलब हम आगे जाकर कैसे काम करेंगे, कितना sale करेंगे, कितना cost आएगा, माल बनाने में कितना खर्चा आएगा, labor का कितना expense आएगा, तो यह सब planning हो गई control का मतलब हमने कुछ plan करा, suppose हमने plan करा कि हमें output करने में 1 lakh रुपीज का material यूज़ होगा अगर वह 1 lakh रुपीज से ज़्यादा यूज़ होगा, तो हम control करने की कोशिश करेंगे, कि 1 lakh के अंदर अंदर ही हमारा काम हो जाए तो यह planning और control इसलिए use हुआ है एक यह formal process है, financial planning का, हम estimate करते है financial और accounting data तो हम use करते हैं, और estimation करते हैं, planning करते हैं, estimate करते है Institute of Cost and Management Accounting, UK जो define करता है budget को वो कहता है, एक financial एक तो financial मतलब monetary terms तो होगी, use budget बनाने के लिए साथ ही इसमे quantitative statement भी use होगी, हमारी quantity भी आएगी जो हम prepare करेंगे और approve करेंगे prior to define period of time मतलब अगर हम next year का budget बना रहे हैं, तो अभी next year आया तो है नहीं पहले ही हमें budget बनाना पड़ेगा, of the policy to be pursued during that purpose of attaining a given object, तो कोई ना कोई object होगा हमारा, उस object को हम achieve करने के लिए budget बनाएंगे, it may be include income expenditure, employment of capital, budget हमारा अलगले type का आएगा भी हम देखेंगे, meaning of budget, budget का क्या मतलब है, यह detail plan है और कुछ future period के लिए होता है, यह estimate होता है, estimate करते हैं इसमें, advance में बनाते हैं, पहले ही बनता है, जहां जिस time से relate करता है, उससे पहले ही हम budget बना लेते हैं, यह business parameter है, जो complete program of activity business cover करता है, सब कुछ बताएगा, इतना माल बनेगा, इतना level लगेगा, इतना sale होगा, यह सब बनाजा लगाएंगे, Chartered Institute of Management Accountant London define करता है budget, financial quantity statement prior to, अभी अभी हमने बात कर रही थी, इसके लिए, तो इसमें essential चीज़े क्या क्या है, important बाते क्या क्या है, it is prepared in advance, और future से related है, advance में बनता है, time से पहले ही हम इसे बनाते हैं, यह future period से related है, और object जो हमारा उसको attain करने के लिए बनाते हैं, यह एक ऐसी statement है, जिसमें monetary transaction, monetary value के साथा physical units भी होती हैं, और हम policy के हिसाब से, management के हिसाब से इसको बनाते हैं, हमारे different type के budget बनते हैं, एक business में, अलग-अलग purpose के लिए, अलग-अलग budget होता है, जैसे sales budget हमारा बनता है, forecasting sale के लिए, हमें sale करना है, देखें, मैं आपको एक बहुत important बाद बताता हूँ, बताईए, sale पहले होगी, या पहले हम raw material खरीदकार बनाएंगे, raw material खरीदेंगे, finished goods पहले बनाएंगे न, तो actual में क्या होता है, actual में पहले हम raw material पचेस करते हैं, उसके बाद consumed करते हैं, उसके बाद labor का expense होता है, साथ में, उसके बाद finished goods का production होता है, उसके बाद sale होती है, sale of finished goods, ये actual है, लेकिन budget में क्या होगा, मुझे एक बाद बताईए बच्चों, आप जितना माल बनाओगे, उतना sale हो जाएगा, या जितना sale होने की उमीद है, उस हिसाब से माल बनाओगे, इस question को एक बार दुबारा से समझते हैं, क्या sale मेरे हिसाब से होगी, मेरे control में sale है, या मेरे control में production है, अगर ध्यान से सोचेंगे, तो हमें पता चलेगा कि मेरे control में production है, मैं production को कम जादा कर सकता हूँ, लेकिन sale मेरे control में नहीं है, अगर sale मेरे control में होगी, तो मैं तो जितनी चाहे उतनी sale करूँगा, production का क्या है, मैं सो आदमी, 200,000, 10,000 लोग रग लोगा, 24 घंटे काम करा लोगा, अलगलग shift में काम करा लोगा, लेकिन sale मेरे हाथ में नहीं है, sale मेरे हिसाब से नहीं होती है, जितनी sale होती है, उस हिसाब से मुझे production करनी परती है, जैसे आप किसी मिठाई वाले की दुकान पर जाएंगे, तो वो sale के हिसाब से माल बनाएगा, अगर वो समोसे बना रहा है, तो वो sale के हिसाब से समोसे बनाएगा, ये नहीं कि वो 1000 समोसे बना देगा, तो बिख जाएंगे सारे, फिर और बनाते रहेगा, ऐसा नहीं है, sale हमारे control में नहीं है, हमारी मर्जी से sale नहीं होती है, हम फिर भी production कुछ हद तक अपनी मर्जी से कर सकते हैं, तो बताएए, पहले production कर ले, जितनी sale होगी होगी, कोई बात नहीं, सारी हो जाएगी sale, नहीं, तो ऐसा नहीं है, अंदधून आप production करते चल जाएगे, production करेंगे इस हिसाब से जितनी sale होनी है, तो जब हम budget बनाएंगे, तो सबसे पहले हम sales budget बनाएंगे, जो की सबसे last में sale होगी, लेकिन budget सबसे पहले sales का बनेगा, क्योग, क्योंकि जितनी sale होनी है, उस हिसाब से हम production करेंगे, और जितनी production होनी है, उस हिसाब से हम raw material को consumed करेंगे और जीतना raw material consumed हो ना उसे हिसाब से raw material को purchase करेंगे इसके अब बजट जो है वो बिल्कुल reversal है actual का actual में तो सबसे पहले raw material खरीद कर consume करेंगे लेकिन budget बनाते हुए सबसे पहले हम sale का budget बनाएगे क्योंकि sale budget के हिसाब से ही हम production करेंगा प्लैनिंग करते हुए हमें एकदम reverse हो चेना है और actual में reverse होता है तो अब इस बात का ध्यान लखिएगा manufacturing cost budget बनाया जाता है manufacturing cost के लिए master budget हमें बताता है sales income अगरा क्या होगी cash budget भी होता है capital requirement budget भी होता है अभी हम देखेंगे हर चीज के लिए budget बना सकते हैं meaning of budgetary control हम अपनी budget को control में अपने budget की help से कैसे हम control करते हैं अपनी cost को वो है यहाँ पर chartered institute of management account in london बताता है budgetary control क्या है कि हम जो budget है responsibility है executive की policy की requirement के हिसाब से और हम इसमे continuous comparison करते हैं किस चीज का continuous comparison करते हैं actual result को budget से compare करते हैं क्यों क्योंकि हमने सोचा था हम 1000 units sale करेंगे अगर actual में 1000 से कम sale हो रही है तो हम और ज्यादा sale करने की कोशिश करेंगे कम से कम budget तो achieve हो जाए तो इसलिए हम budget को actual के साथ compare कर सकते हैं तो इससे क्या होगा हम लोग बार बार उसको ठीक कर सकते हैं object को achieve करने के लिए कोशिश कर सकते हैं तो बजट की control के अंदर क्या है बजट बनाना continuous comparison करना कि हम target को achieve कर पा रहे हैं या नहीं और अगर हम हमें लगता है कि हम target achieve करी नहीं सकते या budget बनाने में कुछ ऐसी चीज़े हो गई जो हमने ध्यानी नहीं रखी जैसे बच्चों कई बार आप budget बनाते हैं न हम तो दिन में 10 गंटा पड़ेंगे और 2 गंटे के बाद आपकी टैब ओल जाती है तो ऐसी हमने budget बनाया हमने सोचा हमें 1000 unit बनाएंगे एक दिन में लेकिन एक दिन में 500 से ज़्यादा unit बनाई नहीं पा रहें तो हमें क्या करना पड़ेगा हमें budget को revise करना पड़ेगा इसलिए हमें पर revision of budget भी लिखा है revise करेंगे budget को अगर हमें पता चलता है कि जो budget हमने originally बनाया है उसे हम किसी भी हालत में किसी भी सूरत में achieve करी नहीं सकते तो जो हमारा difference है budget में, budgeting में और budgeting control में ये क्या है budget क्या है individual object है department का production department का budget बना रहे हैं तो उसमें क्या होगा कितनी production करेंगे, कितना माल बनाएंगे, वो क्या है budget बनाना budgeting कहलाता है मतलब एक तो होगया budget कि हमने production budget बनाना है sale budget बनाना है, तो sale budget इसे budget, sale budget बनाना is budgeting कैसे बनाओगे sale budget, information होगे, कहां कितनी sale होगे it is known as budgeting budgetary control का मतलब है कि इन सब चीजों के अलावा हम ये देखना कि हमने budget को जो बनाया है, वो सही से बनाया या नहीं और actual को उससे compare करके, अपने budget planning के हिसाब से goal को achieve करने के लिए actual data को और ठीक करना अगर वो गलट direction में जा रहा है तो अब है budgeting और forecasting क्या budgeting और forecasting एक ही बात है तो थोड़ा बहुत इनके बीच में difference है, बहुत थोड़ा सा difference है क्या, वैसे तो दोनों में prediction involved होती है, तो हम दोनों में prediction है, budget बनाते हुए भी future का budget आज बना रहे हैं और forecasting करते हुए भी हम prediction करते हैं, according to the nation and association of accountant USA, forecasting is a process of predicting और estimating a future happening, future में क्या होगा, उसका पता लगाना, अंदाजा लगाना यह forecasting कहलाता है forecasting एक essential part है, budgetary, budgeting process, budget बीना forecast के, बीना अंदाजा के तो बनी नहीं सकता इसका मताब, budgeting is impossible without forecasting forecasting is a essential part of budgeting forecasting से हम future का event का अंदाजा लगाते हैं उसके future में budget पे क्या effect आएगा, यह पता लगाते है thus budgeting is not merely forecasting of a particular event, budget के वल forecast करना नहीं है, forecasting मताद कल बारिश होगी या नहीं होगी यह भी हमारी forecasting है it is not simply an estimation or prediction, it is a plan, budgeting is a plan, मतलब sale कितनी होगी नहीं, हम कितनी sale करना चाहते हैं, उसके लिए हम देखेंगे हमारे पास available resources कितने हैं, क्या हम उस available resources से maximum कितनी sale कर सकते हैं, demand को भी धियान लगना है, तो इसके अंदर एक planning के हिसाब से forecasting करने है ऐसे नहीं कि हम जो मर्जी forecasting कर देंगे, in simple terms, budgeting मता budgeting मता budget बनाना budgeting is an attempt at the beginning of year, साल के शुरू में या शुरू होने से पहले और at the other period, उस साल होने की उमीद है तो कितना होगा balance sheet के end में हम लोग अलग अलग चीजों के लिए, अलग अलग purpose के लिए budget बनाते हैं इसके फाइदे क्या होंगे advantages क्या क्या होंगी budgeting की तो budgeting का क्या क्या फाइदा होगा, budgeting एक important role है और हमें अपनी resources का सही इस्तेमाल करने में help करेगा और overall हमारे goal को achieve करने में फाइदा करेगा तो ये budget क्या करता है हमें motivate करता है, suppose हमने बात करी कि हमारी production होगी 1000 unit per day और हमारी unit सोरी है 900, तो हम motivate होंगे न, यार सोजा 1000 था 900 है, बिल्कुल किनारे पे थोड़ा सा और कोशिश करके बनता हुझे unit बना लेते तो इसलिए हमें motivation होगा कि हम कितना जल्दी से काम कर सके point number two, जब हमारा expense होगा, तो एक limit से ज़्यादा expense होगा, हमने सोचा 1 lakh रूपीज का expense होगा, ये cheat बनाने में और अगर 1 lakh से ज़्यादा होगा control में हमारे expense रहता है आपको एक example देता हूँ, बहुत बढ़िया example, suppose आपके बड़े पर आपके किसी friend ने आपको gift दिया और आपको लगता है कि वो gift लगबग 1,000 रूपीज का है, तो अब आप उसके बड़े के लिए जब gift लेने ही जाओगे, तो एक मन में होगा ना कि 1,000 के आसपास का लेने ये तोड़े ना है कि 1,000 के आसपास का उसे ने gift दिया तो आप उसे 100 रूपीज का gift दोगे, या 10,000 रूपीज का gift दोगे, हो सकता है आप दे दे, लेकिन generally हम क्या करेंगे, कोशिश करेंगे, 1,000 का यार उसे ने दिया तो, लगबग 1,000 के आसपास का मुझसे gift दे दे या फिर 1,000 के दिखाई दे की 1,000 के आसपास का, चाहिए वो सस्ता हो, महंगा होगा, 1,000 के 1500 रूपे का होगा, लेकि वो दिखाई दे का 1,000 का, तो आप नहीं लेंगे, हाँ 5,600 का होगा, लगे का 1,000 का तो आप ले लेंगे, पैसा कुछ बचे राए ठीक है ना तो हम लोग एक control के अंदर जाएंगे जैसे मैं अपनी wife को लेकर जा रहा हूँ एक shop पर, साड़ी की दुकान पर लेकर गया, तो वहाँ पर क्या होता है, वो बहुत तेज होते हैं, जो salesman होते हैं, वो आप सब पूछते हैं कि आप अपना budget बता दो, कितने तक की साड़ी दिखानी है, ठीक है तो पता चला, वो बड़ी जीव सी situation है, wife साथ में बैठी है और अब हमें बताना कि क्या range है, तो पूछा, हाँ भई, कितने तक की लेनी है तो उन्होंने घोर के देखा अच्छा, तो हमने का चलो कोई बात दी सबोस हमारी budget है 7,000 तक की साड़ी लेनी है तो हम उससे क्या कहेंगे, भई, यह 7,000 तक की साड़ी दिखा दे और वो बहुत तेज होते हैं, वो क्या करेंगे पहले 2, 4 गंदी गंदी, 5, 7, 10 साड़ी गंदी सी दिखाएंगे 5, 6, 7,000 की range की और बीच में क्या करेंगे, एक साड़ी ऐसी दिखा देंगे, जो बहुत बढ़िया होगी, गजब की साड़ी होगी, और एकदम से पसंद आ जाएगी हाँ, वाइब कहेंगे, हाँ, ठीक है, मैं कहूंगा यह ठीक है, चलो, पसंद आ गई, जब वो रेट देखेंगा, कहेंगा, सोरी, गलती से, यह थोड़ी सी मेंगे आ गई, कितने की, 12,000 की, 13,000 की, अब पूरी दुनिया में सारी की, सारी सारी साड़ी साथ आठ जार की खुलवालो, पसंद हुआ आएगी, 12-13,000 रुपे की, तो बजट विकड गया न, तो इससे बचने के लिए क्या कर सकते हैं, मैं तुझे 7,000 से ज़्यादा नहीं दूँगा, 13,000 की सारी दिखाएगा, 13,000 की सारी 7,000 में लेकर जाऊँगा, पहले ही बता रहा हूँ, वह यह कंट्रोल में रहना, क्योंकि हम तो बच्चों को सिखा रहे हैं, बजटरी कंट्रोल, तो अपने आपको कंट्रोल में रखना है, वाइफ तो नहीं होगी, उन्हें पसंद आगी, 13,000 की तो उन्हें चाहिए, चाहिए, 13,000 रुपे की सारी, ठीक है न, तो हम क्या करते हैं, अपने कंट्रोल में रहते हैं, मतलब यह तो एक हजी आप कार चला रहे हैं, स्कूर्टी चला रहे हैं, तो उसके अंदर एक लिमिट होथी है, आपकी जिस लिमिट में, आप स्पीट में comfortable है, सपोज कार चल रही है हाइवे हैं हेब तो आप कंपडेबल है 120 की स्पीट से लिए आएंगे तो यह क्या है control में control में रहू तो ऐसी हम budget बनाकर अपने आपको control में रहते हैं expenses control में रहते हैं तो एक यह tool है हमारा जो हमें goal को achieve करने में help करता है entire organization का evaluation करता है यह हमें help करता है capital का expense कहां पर करें जाज़ जादा profitable channel में हम expense करें ताकि हमें फायदा मिल सके अरे भाया क्या हो गया हाँ तो आगे है हमारा budgeting coordinate करता है correlate करता है सारी business activities को क्योंकि budget बनाने के लिए हमें सारे department को एक होना पड़ेगा कैसे होना पड़ेगा raw material अपने आप नहीं खरीदेंगे भाया raw material खरीदने के लिए 25 manager पूछेगा production manager से भाया कितना माल चाहिए उस हिसाब से raw material खरीदेंगे production manager sale manager से पूछेगा भाया कितना sale होने की उम्मीद है हर एक को एक दूसरे से correlate होना पड़ेगा तो इसलिए इससे क्या होगा management responsibility होगी हर एक का अपस पर दूसरे से बात्चित करेंगे उनकी weakness पता चलेगी inefficiency पता चलेगी है ना कौन बढ़िया से काम कर रहा है कौन नहीं कर रहा है department सबका पता चलेगा और इससे क्या होगा एक cost consciousness आएगी cost consciousness आने का मिलम अगर हम cost के बारे में बाती नहीं करें जैसे आपके घर में एक छोटा सा बच्चा है ठीके तो उसको आप कुछ भी दिला रहे हों से कुछ ही बता नहीं है मल यह चार साल का बच्चा है उससे कुई बाच्चित नहीं कर रहे है आप बस वो जो कहता हूं उससे लेकर देते तें तो उसके मन बच्चे को समझाओगा तो समझ जाएगा कि मैं यहां की नहीं मॉल में लेकर गया वाँ बहुत महँगा समाना है बच्चा जमीन पर लेड़ गया फैल गया यह मुझे तच चाहिए अब रोह जारा बच्चा नीचे जमीन पर लेड़ गया है तो क्या करोगी उसे लेकर दोग लेकिन दीरे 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 उसके मन में कॉस्ट कॉंशेसनेस आएगी कि खर्चा भी भी होता है कुछ पैसे देने पड़ते हैं कम पैसे होते हैं ज्यादा पैसे होते हैं तो ऐसी जब आप मैनेजमेंट को बार बार बता होगे वह यह यह खर्चा होना है आप यह खर्चा कर रहे हो तो एक मन में कहीं न कहीं cost consciousness आएगी कहीं limit से ज़्यादा खर्चा तो नहीं हो रहा है ठीक है resources को ढंग से इस्तेमाल करेंगे और profit mindless profit के बारे में भी पता चलेगा कि हमें ज़्यादा profit कमाना चाहिए यहां से हमें पता चलेगा performance कैसी हो रही है ठीक है कि साथी साथ budget से हमारा competition होता है production करते हुए कि कि कितना production पिछली बार हुआ था कितना इस बार हो रहा है पहले से सौचा तो production कम कर रहे है जादा कर रहे हैं जादा करेंगे सौचा उससरे ında कर आ तो इनाम है budgeting इसके लावा ये एक हर एक business में यूज होता है total national economy में ये कैसे employment है economy use of resources है इससे सब के लिए फायदेका रहता है अगर आप wastage नहीं करेंगे किसी चीज में तो सब लोगों का फायदा होगा budgeting में कुछ limitation है आप ज्यादा tension में लो आप SMS सूचो सरी का फसादिया ये तो theory का chapter नहीं theory नहीं है ये numerical है अभी numerical बस होने वाला है थोड़ा सा हम basic theory के बारे में भी बातचित कर लें नहीं तो आप life में कभी से पढ़ो ओके तो हैं नहीं अराम से दोबारा limitation budgeting की limitation क्या है कि planning जब हम करते हैं तो उसके लिए कोई exact science नहीं है अंदाजा लगाना future के बारे में तो तुक कही मानना एक तरीके से तो ये personal judgment पर डिपेंड करता है ठीक है न तो आपको एकदम असली अंदाजा नहीं है कि future में क्या होने वाला तो जो आपने budget सूचा है उसमें कुछ चेंजिस तो जरूर होंगी होंगी तो जो success होगा और budget का वो आपस में सारे management के लोगों का आपस में coordination पर depend करेगा बहुत समय तक हमारा budget इसलिए फेर हो जाता है कि जो execution करने के बजाए लोग दूसरे को ये कहते हैं अभी तु कर ये कर वो कर तुम बताओ ये बताओ खुद करने के बजाए तो सब लोगों को काम करना पड़ता है महिनत करनी पड बजट के वले टूल है ये के वल बताता है कि आपको ये काम करना है तो इसके अलावा ये कुछ नहीं कर सकता ये आपको detail information नहीं गौल बगर कुछ बहुँजादा नहीं बताएगा बस ये बताएगा कि ये काम होना चाहिए था इतने खर्चे में होना चाहिए था अब कम ज दिक्कत बात है और दूसरा की बजट पर बहुँजादा धियान रखेंगे तो और भी बहुत सारे टाइप की अलग-अलग दिक्कते आती है एक तो इससे बजट बनाने में खर्चा भी होता है दूसरा इसके फाइदे के साथ दूसरा नुकसान ही है सबोज आमने का कि 1000 सुट्टी होती है चार बज़े ही 1000 यूनियट बन गई तो एक घंटा एमपलोई मजे करेंगे की काम हो गया धीरी से काम करेंगे एक दमस्ती में आ जाएंगे से एक सेफ मोड में आ जाएंगे कि यार हमारा आज का काम हो गया अगर यही अगर हमारा बजट नहीं हो था 1000 का तो हो सकता हम आज के दिन 1200-1300 यूनियट बना देते हैं जैसे हम एक टार्गेट की तरफ पोच जाते हैं तो हम थोड़े डीले हो जाते हैं ठीक है जैसे मैच हो रहा है क्रिकेट टीम हो रही है उन्होंने सोचा कि हमें 300 रन मनाने है तो जैसी 300 के आसपस आएंगे तो थोड हो जाता है लेकिन अगर हमारा टार्गेट इजीली अचीव हो रहा है तो हम थोड़े डीले पर जाते हैं है ना तो यह एक प्रॉलम भी है इस में ओर्गनाज़ेशन फोर बजटरी कंट्रोल बजटरी कंट्रोल के लिए क्या रहेगा तो यहां पर लिखा है कि हमारे पास बजट का में एम क्या है प्लैनिंग को प्लैन करना फिगर्स में रुपीज में बताएंगे हमारी क्या प्लैनिंग है तो यह जरूर ही है कि हमें स्पेसिफिक और्गनाज़ेशन जो है अबजेक्ट उसका में पता हो पहले से ही पता हो तब ही हम बजट बना पाएंगे फिर budget बिनाना है तो production manager से बात करनी पड़ेगी तो किस किस चीज के budget बिनाने की जोट पड़ेगी इस बात का अंदाज़ा लगाएंगे introduction of educate accounting records तो pre requisite to the establishment of budgetary control system is that accounting system should be able to record and analysis the information required अब जो जो हमें information की जोट है वो information हमें मिलनी चाहिए तो chart वगरा बनाएंगे पीछले सालों की figure निकालेंगे future का अंदाज़ा लगाने के लिए एक budget की committee बनेगी जो सारी बातों का ध्यान रखेगी information color करेगी budget बनाएगी budget का manual बनेगा कि कौन budget बनाएगा कौन उसके लिए responsible है अगर budget सही से नहीं बना तो किसकी जिम्मेदारी बनती है budget के इसाफ से काम नहीं किया तो किसकी जिम्मेदारी बनती है उसके बाद एक budget का chart बनेगा जैसे हमारे पास है 25 manager 25 budget बनाएगा personal manager labor budget बनाएगा production budget manager production budget बनाएगा कितना use होगा कितना material चाहिए sale budget sale के लावाए advertisement पर selling expense chief manager cash budget capital budget master budget तो ऐसे अलग-अलग लोगों के जिम्में अलग-अलग type का budget आजाएगा ठीक है फिर budget period हम एक महिने के लिए budget बना रहे हैं तीन महिने के लिए छे महिने के लिए साल भर के लिए वो हमें हिसाब लगाना पड़ेगा time period होगा key factor क्या है बहुत सारी important चीज़े हैं उनका ध्यान रखना है कुछ ही limiting factor है जैसे material limited है हमें चाहिए 10,000 kg लेकिन अब लेवल है 8,000 kg तो वो key factor है उसको best utilize करना है तो ऐसे हम ध्यान रखेंगे classification of budget budget के अलग-अलग type के classification है on the basis of time तो time के हिसाब से हमारे long term budget हो सकते है कि हम 2 साल, 5 साल, 10 साल के लिए budget बना रहे है तो ये long term planning है उसके हिसाब से फिर हम short term budget बनाएंगे तो short term budget कुन से होते हैं जो हमारे long term planning के हिसाब से चलते है ठीक है न तो ये हमारे 1 से 5 साल तक के हो सकते हैं एक साल दो साल के और current विजट बारा महीने का हो सकता है एक महीने का छे महीने का तो एक से बारा महीने के बीच में तो तीन कैटेगरी हम टाइम के हिसाब से विजट के कर सकते हैं On the basis of function of के function के हिसाब से हमारा विजट कैसा होगा तो एक हमारा function के हिसाब से master budget हो सकता है Master budget मतलब जब भी कोई budget बनाएंगे तो इस budget की help लेनेंगे क्योंकि एक base का काम करेगा हमारा तो Master budget बनाया जा सकता है, functional budget यह subsidiary जैसे उससे related आगे जो हमें information चाहिए जैसे sale budget है, selling expense budget है, production budget है, material budget है तो यह सारे budget हमारे जो functional budget कलाते हैं, जो उसकी help करते हैं flexibility के साब से अगर हम बात करें, तो एक budget होता है, जो fixed budget है जैसे 10,000 unit के लिए ही हमने budget बनाया है, तो उससे fixed budget कहते हैं यह एक particular output level के लिए बनाया दाता है, flexible, अब हमें यह तो नहीं पता 10,000 unit बनायेंगे, सोच रहे हैं, जरूरी तो नहीं 10,000 डी बनायें, तो हम 8,000, 9,000, 10,000, 11,000, 12,000 के लिए budget बना सकते हैं, अलग-अलग level के लिए, तो उससे हम flexible budget बोल देते हैं तो अब हम कुछ numerical portion पर आते हैं, जिसमें सबसे पहला हमारे पास है sales budget मैंने आपको बताया था, याद है, मैंने बताया था आप लोगों को, कि सबसे पहले कौन सा budget बनाएंगे सबसे पहले हम sales budget बनाएंगे, number one sales budget बनाएंगे क्योंकि बीना sales के हम production नहीं कर सकते, raw metal खरीद नहीं सकते तो कुछ भी हम अंदाजा नहीं लगा सकते, तो काम सबसे end में होगा sales का लेकिन budget सबसे पहले किस चीज़ का बनेगा, sales का और आपको एक बाद बिता दूँ, sales budget सबसे easy होता है, क्यों? क्योंकि sales budget में कोई कलाकारे नहीं कर नहीं एक judgment पे depend करेगा, पिछले साल की sales में 10% बढ़ेगी, 15% बढ़ेगी, 5% कम sale होगी, price change होगा, यही होगा तो यह सारी information question में होगी, 2 मिनट में फटा-फट करके हम निप्टा देंगे तो sales budget बनाते हुए हम लोगों को बहुत अराम से को attention free नहीं है, product wise कि हमारे कौन-कौन से product का sale होगा, territory wise जागे कौन-कौन से होगी, customer wise हो सकता है चलिए आपका इंतिजार खतम हुआ, हम लोग numerical portion पर आ गए, question number one है हमारे पास, और यहाँ पर PKCC limited है, जो हमें दो product के बारे में बात करी है, product A और product B first quarter में हमारी sale होने की उम्मीद है, product A की 1250 और product B की 1600 ऐसे quarter 2 में, quarter 3 में, quarter 4 में यह 2016 की जांकारी हमें दीवी है, और selling price हमें दिया हुआ है 24 रुपर और 50 रुपर, यह actual figure दे रखी है हमें, actual, यह budget नहीं है, यह actual figure है budget यह है, 2017 के लिए हमारा target है, क्या है, हमें लग रहा है कि product A 20% कम होगा, क्योंकि इसका selling price 25% बढ़ जाएगा और product B की sales quantity 25% बढ़ जाएगी, क्योंकि इसका selling price हम 20% कम करने की सोच रहे हैं अब हमें बताया है कि sales जो area है, तीन area है, X, Y, Z और वहाँ पर हमारा 10, 20, 70% product A का और 70, 20, 10% product B का sale out होता है, हमें sale budget 2017 का बना रहा है तो हमें actual data दिया हुआ 2016 का और हमें 2017 का budget बना रहा है तो यह budget बहुत सारे तरीके से बन सकता है, क्योंकि इसके अंदर हमें क्या-क्या information दे रखी है यहाँ पर हम लोगों को एक तो product है, product है A और B इसके लावा area है, X, Y, Z, time है, quarter 1, quarter 2, quarter 3, quarter 4 अब इन सब को हम कैसे manage करें, तो इसके लिए हमारे पास अलग-अलग रास्ते हैं रास्ते अलग-अलग कैसे हो सकते हैं, मैं आपको बताता हूँ हम लोग ऐसा budget बना सकते हैं, कि product A है, area X, Y, Z B product है, area X, Y, Z, quarter 1, quarter 2, quarter 3, quarter 4 ऐसा बनाया जा सकता है, हम कैसे बना सकते हैं, area X, product A, B area Y, product A, B, area Z, product A, B और quarter 1, quarter 2, quarter 3, quarter 4 ये इस बत पर depend करता है, कि आपके लिए priority क्या है, या ज्यादा important क्या है अगर आपके लिए product ज्यादा important है, तो आप ऐसे बनाएंगे अगर आपके लिए area ज्यादा important है, तो आप ऐसे बनाएंगे क्योंकि आप ये पता लगाना चाहते हैं कि इस area में कितनी sale होती है main important आपके लिए area है और हम इसको और बहुत सारे अलग-अलग method से बना सकते हैं वो क्या हो सकता है देखे हम लोग ऐसा कर सकते हैं quarter 1, quarter 2, quarter 3 quarter 4 और इसमें A और B उसमें x, y, z क्या हम ये भी कर सकते हैं कि quarter 1 में E और B कितना sale हो रहा है quarter 2 में B और यहां पर x, y, z तो हमारे पास बहुत सारे method है question करने के लेकिन आपको एक बात बता दूँ कोशिश करना है आप लोगों को कि जैसा question दिया है उसी type से presentation करने की कोशिश करें जैसा question दिया है अगर उसके अलावा जदा उसलकूर मचा होगे तो आप tension में आ सकते हो मतलब आपको product A और product B column में दिया है तो आप जब budget बनाएंगे तो आप पूरी कोशिश करेंगे कि आपके budget के अंदर A और B column में ही हो product A और B ऐसे बिलकुल नहीं लेजिए क्योंकि आप आप गलत कर बैठेंगे गलती होने के chances बहुत ज़्यादा हो जाएंगे तो पहले मैं इसको product A को X, Y, Z और total product B X, Y, Z और total तो ऐसे मेरे पास option है और quarter number 1 quarter 2 quarter 3 quarter 4 यह है अभी तो मेरे पास selling price भी है वो भी मुझे लिखना पड़ेगा तो मैं यहाँ पर product A X area में यहाँ पर quantity और amount दोनों से बना सकता हूँ ऐसे तो बहुत ज़्यादा अलग-अलग variety है हमारे पास अलग-अलग type से हम बना सकते है तो इसे मैं क्या करता हूँ दो पार्ट में divide करके आपको बनवाता हूँ ताकि आपको समझ में आए easily तो मैं quarter 1,2,3,4 में product A और B के लिए बनाता हूँ और यहाँ पर quantity इसका rate और amount लिख देता हूँ फिर इसकी quantity इसका rate और इसका amount ठीक है बच्चो product A की बात करें तो product A का selling price था 24 और selling price 25% बढ़ रहा है तो अगर मैं 24 में 25% air कर दो तो यह आता है मेरा 30 rupees तो इसका मतलब 30 rupees का मेरा rate रहेगा product A का product A का rate 30 rupees हो गया यह बात clear हो गई अब quantity की बात करते हैं किसी चीज़ का rate बढ़ाएंगे तो ज्यादा तर उम्मीद है कि उसकी quantity कम हो जाएगी sale कम हो जाएगी rate बढ़ाने पर ज्यादा तर chances यही है और यही दिया हुआ है कि sale quantity 20% down हो रही है तो इसका अबलब अगर मैं one two five zero में से twenty percent less कर दूँ तो यह one thousand unit बैठती अगर two nine five zero में से twenty percent less कर दूँ तो सीधा में eighty percent निकाल दूँ तो यह two three six zero units हो जाती है two one six zero और two four eight zero और total हमारी जो units होती है वो eight thousand होती है अब हम बात करते हैं amount की तो one thousand into thirty thirty thousand two three six zero into thirty seventy thousand eight hundred sixty four eight hundred और seventy four four hundred तो टोटल जो amount आगई two lakh forty thousand आगई अब हम product B की बात करते हैं product B के अंदर rate हमारा selling price decrease होने की उमीद है twenty percent तो पचास रुपे में से twenty percent down हो जाएगा तो forty rupees का rate रह जाएगा quantity हमारा rate कम होगा तो quantity बढ़ने की उमीद है तो 1600 में हम 25 percent बढ़ा देते हैं तो 2000 इनिट की quantity हो जाएगी यहाँ पर और 1800 800 में 1000 हो जाएगी 1000 में 1250 और 600 में 750 इनिट 40 तो 2000 इनिट 40 तो 80 तो जाएगी तो जाएगी तो जाएगी तोजन यह total units 5000 तो एक हमने budget बनाया जिसके अंदर अभी हमने area की कोई बाच्चित नहीं करी कोई incorporation नहीं करा हमने केवल product A और B के बारे में बात करी अब अगर हम area को भी consider करें तो साथ में quantity को भी करें तो बहुत जादा बड़ा हो जाएगा तो quantity wise हमने break up तो कर लिया अब अगर मैं केवल rupees के हिसाब से बात करूँ तो मेरे पास area x y z है और quarter 1 quarter 2 quarter 3 quarter 4 है और area मेरे पास x y z है और total का भी column मैं बना सकता हूँ total ठीक है x y z और total ठीक है और इसके बार मैं बार करता हूँ b की b b x y z और total में divide हो जाएगा तो अब हमें पता है कि हमारा पास जो product a है quarter 1 में product a quarter 1 में 30,000 rupees की sale है total तो यह total sale है 30,000 और हमें बता रखा है area x y z में 10, 20, 70% sale होता है तो 30,000 का 10% यह होगा है 3000 तो 3000 हमारी area यह सब rupees में है तो 30,000 में से 3000 की sale area x में होगी और इसके बाद हमारा 20% है तो 6000 हमारी y में हो जाएगी 70% है तो 70% के case में 21,000 रुपए हो जाएगी हमारी तो 30,000 की sale में से x area में 3000 y area में 6000 z area में 21,000 sale होने की उमीद है अब हमारी next sale है 70,800 तो उसको भी हम इसी percentage के हिसाफ से transfer कर देंगे 10% 7080 20% 14,160 और 70% 49,560 अब हम बात करते हैं थर्ड क्वार्टर बे जहां sale होने की उमीद है 64,800 अगें इसका 10% 6480 फिर इसका 20% 12,960 और 70% 45,360 हमारे पास last quarter की sale है 74,400 10% 7,440 20% 14,880 70% 52,080 हम चाहें तो इसका total भी कर सकते हैं उससे पता चल जाएगा की total sale हमारी 240,000 जो हमने पहले भी निकाल रखिए 240 sale होगी और area जो X है उसमें product A की जो total sale होगी वो 24,000 होगी और Y की 48,000 होगी अब हम product B की बात करते हैं अब product B का total हमें दिया 80,000 40,000 50,000 30,000 total 2,00,000 अब यहां बता रखा है की B की sales 70% होगी है area X में तो 80,000 का 70% 56,000 फिर 20% तो 80,000 का 20% 16,000 फिर 10% 80,000 का 10% 8,000 फिर 40,000 का ऐसी करेंगे 28,000 और 70% उसके बाद है 20% तो 40,000 का 20% 8,000 4,000 50,000 का 70% 35,000 10,000 5,000 और 30,000 का जाएगा 21,000 6,000 3,000 total हो जाएगा area X में total हमारा 1,000,000 का sale होगा product B Y area में 40,000 और Z area में 20,000 तो यह sale budget है जिसके अंदर हमने area के इसाफ से भी break up किया और हमने product के इसाफ से भी करा, time के इसाफ से भी करा तो एक और हम चाहें तो यह total और यह total लेकर total sale के लिए एक और जगे बनाकर आगे एक कोलम और बनाकर total sale का कोलम बना सकते हैं तो यह sale period था बहुत simple question number two देखते हैं question number two हमसे क्या कह रहा है यह कह रहा है कि be limited है वो दो product है उनके पास एक ही plan से बनता है और हमें बता रखा first quarter में product one two, second quarter में, third quarter में, fourth quarter में, total year में कितना sale होने की उमीद है यह जो दोनों product है, यह seasonal basis पर बिखते हैं product one जो है summer में जादा बिखता है, product two जो है winter में जादा बिखता है, be limited budget सोच रही है कि product one को 10 रुपे के साफ से, product two को 20 रुपे के साफ से बेचे जाए study से हमें पता चलता है कि लगबद 3% हमारा revenue और lost हो जाता है due to 1% of revenue हमारा loss of revenue है और 2% bad debts की बज़े से loss हो जाता है तो हमें एक budget बनाना है जो सारी information हमें provide करे तो हमें already एक budget बना कर दिया हुआ है जिसमें quantity हमारे पास आ रही है है ना अलग-अलग units हमने already बना रखी हैं तो इसमें हमें जब हम budget बनाएंगे तो ऐसी situation में कैसे बनेगा budget मैंने क्या करया था आपसे हमें कोशिश करनी है जैसा information question में दिया है वैसा ही हम बनाएं जैसे पिछले question में हमें quarter यहां था product यहां था तो हमने ऐसे बनाया इस question में हम ऐसा नहीं करेंगे इस question में क्या करेंगे जो हमें information दिया है quarter हमें quarter wise column में दिया है तो हम quarter wise ही column में बनाएंगे तो हम कैसे बनाएंगे देखें quarter 1, quarter 2, quarter 3, quarter 4, total, product 1, product 2 अब हमें units दे रखियें question के अंदर कि 90,000 unit भी केंगी तो units हमें दिये है और amount और बना लेंगे 90,000 units और हमें बता रखा है कि 10 रुपे के साब से बिकेगा तो 9,00,000 रुपीस का हो जाएगा 90,000 units 9,00,000 रुपीस की हो जाएगी ठीक है और quarter 2 की बात करते है तो quarter 2 में हमारे पास 2,000,000 units है तो units हमारे पास 2,000,000 है और product हमारे पास 23,000,000 रुपीस का सेल हो जाएगा quarter 3 की बात करते है यूनिट्स हमें दे रखी है 3,000,000 इसकी amount हो जाएगी 30,000,000 alternatively हम क्या कर सकते थे हम लोग quarter wise units और quarter wise रुपीस का अलग अलग बना सकते हैं quarter 4 quarter 4 में हमारे पास units है 80,000,000 रुपीस की ठीक है और हम total भी बना सकते हैं चाहें तो total units और amount तो total हमारे पास जो units है उस 7 लेक है और amount 70 लेक है यह हमारे पास product 1 की जानकारी आ गई product 2 product 2 है 85,000 75,000 55,000 85,000 और 3 लेक यह हमारे पास यह हमारे पास यह हमारे पास second product का जाएगा 17 लेक 17,000 इन्टो 2015 लेक 55,000 इन्टो 2011 लेक 85,000 इन्टो 2017 लेक और 3 लेक इन्टो 2016 लेक अब हम इसका total कर लेते हैं total आ जाएगा हमारे पास तो जो total units में sale होनी है 90,000 और 85,000 1,75,000 और amount में 26,00,000 2,30,000 प्लस 75,000 3,5,000 3,55,000 1,65,000 और 10,00,000 यह हमारी units हैं और अगर हम value देखें तो 26,00,000 38,000,000 41,000,000 और 17,000,000 और 8,000,000,000 25,000,000 यह rupees में हमें कोशन में दे रखा है कि हमें loss होता है 3% का तो हम उस loss को less करके दिखा सकते हैं less 3% loss of revenue तो 26,00,000 का 3% 78,000 तो हमारे को उम्मीद है कि 25,00,000 22,000 हमारे पास revenue generate हो जाएगा units तो हमारे पास 1,75,000 यह sale होंगी quarter 2 quarter 2 के अंदर हमारा जो 38,00,000 का 3% है 1,14,000 हो जाएगा 3,05,000 units और जो amount है वो 36,86,000 हो जाएगी quarter 3 में 41,00,000 में से 1,23,000 less हो जाएगा तो 39,77,000 हो जाएगा और quarter 4 के अंदर हमारी 75,000 25,00,000 का 3% 75,000 रुपीज हमारी loss in revenue हो जाएगा तो 24,00,000 उम्मीद है हमारे पास amount आजाएगा अब total जो units हैं बिगने की उम्मीद हैं वो 3,00,000 और 10,00,000 3,00,000 रुपीज total है 10,00,000 amount में 60 और 70 वन करोर 30,00,000 इसमें से 3% हमारा less हो जाएगा 3,90,000 तो हमारा 1,26,10,000 रुपीज ये हमारा sales budget है तो आप लोगों को पता चला कि sales budget बनाना कितना easy है थोड़ा सा calculation जादा होती है लेकिन question होता बहुत simple है question number 3 पर आते हैं हम लोग ये भी sales budget का है x, y, z हमारे पास एक company है जिनके पास दो product है और दो division है east और west हमें budget बनाना है product हमें बता रहा है budgeted sale for the current year 400 units 9 रुपीज के साबसे east में x की और y की दोनों east west area में बता रखा है और actual sales भी बता रखी है कितनी हमने सोची थी और कितनी actual है educate market studies reveal the product x is popular but underpriced देखो हमने सोचा था 400 बेची 500 ठीक है और ये 600 सोचा बेचा हमने 700 तो जो हम सोचे रहे हैं उससे जाधा भीक रही है इसका मता है ये मौल सस्ता बेच रहे हैं और हमने सोचा था 300 भीका दो इससोचा था 500 भीका चार सो तो Y उम्मीद से कम बिग रहा है क्योंकि यह हमें लग रहा है कि Y महंगा है तो हम यह सोच रहे हैं कि अगर हम X का प्राइस एक रुपे से बढ़ा दें तो भी हमारा मल आराम से बिग जाएगा और Y जो है महंगा है इसलिए कस्मर उसे पकड़ नहीं रहा है तो हम उसे एक रुपे कम कर देंगे तो कस्मर उसे ज़्यादा खरीद लेगा तो ऐसी information के हिसाब से हमने अंदाजा लगाया है कि percentage change जो होगा प्रोड़क्ट X और Y दोनों में changes होंगे और बढ़ेंगे विदल ओफ एन intensive advertisement campaign following additional sales above the estimated sales are also possible यह और हमारी extra sale होनी की उम्मीद है तो हमें एक budget बनाना है जिसमें अंदाजा लगाएंगे कि किस तरीके से हमारी sale prepared required to prepare a budget for sale incorporating the above estimate and also show the budgeted and actual sale for the currency है तो हमें दिखाना है कि budget कैसे है कैसे काम करेगा ठीक है बच्चों अब हम product wise करना शुरू करते हैं तो कैसा budget हमें दिखाई देगा हमें बता रखा है कि जो budget है वो current year में current year का budget कितना है current year का actual कितना है और आगे future का हमें अंदाजा लगाना है वो भी question में दिया हुआ है तो बनाते हैं sales budget तो हमें कितने budget बनाने हैं हमें तीन budget बनाने हैं क्यों एक तो हमें future का budget बनाना है एक current का budget बनाना है और एक actual current की sale बनाना है तो यह क्या है budgeted sale for the current year तो हम लोग current year का budget बना सकते हैं ठीक है और हमसे क्या पूछा जा रहा है और हमसे पूछा जा रहा है actual sales दिया हुआ हमसे हमें तो हम actual sales लिख लेंगे और एक हमें बनाना है budget for the future एक हमें ये budget बनाना है तो हमें तीन budget अलग अलग बनाने हैं अब हमारे पास ये सवाल उठता है कि हम product wise break up करें या कैसे break up करें तो product तो हमें दिये हुए हैं X और Y तो हम चाहें तो इसी हिसाब से कर सकते हैं जैसे current year का budget बनाएं तो हमें current year का budget दिया हुआ है East और West में product X और Y है तो अब हमारे को quantity भी चाहिए तो उसके लिए थोड़ी सी जगे कम पड़ेगी मैं जगे बढ़ा लेता हूँ यह मेरे पास actual sale की जगे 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 ज़ादा हो जाएगी थोड़ी सी और यह मेरे पास current year budget की जगे आ जाएगी तो यह हमारे पास East और West है ठीक है और अब देखो मेरे को क्या हो रहा है X और Y तो मैं ऐसे बनाऊँगा तो मेरे पास जगे कम पड़ रही है तो इससे बचेने के लिए मेरे पास एक रास्ता और है क्यों न मैं यहाँ पर क्या करूँ East में X और Y और West में X और Y के लिए बना लो तो मेरे लिए बहुत आसान हो जाएगा क्यों quantity और amount रेट चाहिए तो लिख सकते है quantity, rate, amount, quantity, rate और amount कितना easy हो जाएगा चेक करते हैं देखो East में product X और Y यह है तो इसकी rate है यह है हमारे पास budgeted sale for the current year तो current year budget है यह तो 400 9 के हिसाफ से 321 के हिसाफ से तो 409 के हिसाफ से और 321 के हिसाफ से हो गया 3600 और 6300 और 9900 यह 700 units अब वेस्ट में क्या है यह situation तो अगर वेस्ट में देखें तो 609, 521 तो 609, 5400 का 521, 10,500 का तो यह 1100 units और हमारा 15,900 का हो गया ठीक है हम चाहें तो और भी total कर सकते हैं अगर हम यह total लिख देंगे तो यह 700 और 1100 1800 units हो जाएगा 9900 और 15,900 तो यह हमारा 25,800 हो जाएगा तो इस तरीके से हम लोग बना सकते हैं अब हम actual sales की बात करते हैं actual sales है x की 500, 9, 221 709, 421 तो 500 into 9, 4500 200 into 21, 4200 तो यह 8700 हो जाएगा और 700 into 9, 6300 400 into 21, 8400 तोटल हमारे पास 14,700 हो जाएगा units 700, units 1100 grand total 1800 और amount का 8700 और 14,700, 23,400 अब हम future के लिए budget की बात करते हैं जो future का budget होगा वो हमें बदा रखा है कि percentage increase in the sales over budget जो हमारा current budget था उसमें का changes होने की उमीद है current budget में 10% की sales बढ़ेगी x की तो current budget में 400 है 400 में हमारी 400 में 10% बढ़ जाएगी तो 400 में 10% product x की बढ़ेगी from the information based on the price changes in the report for sale में the following instruments have been prepared by the divisional manager percentage increase in sales over budget is this with the help of incentive advertisement campaign the additional sale will increase is this तो 2 increase हो रही है एक तो 10% हमारा increase हो रहा है और दूसरा 60 increase हो रहा है तो मैं यहाँ पर लिख देता हूँ quantity x की east area में कितनी हो रही है पहले कितनी थी और over budget current year budget 400 का था इसमें 10% increase हो रहा है प्लस 10% 440 प्लस 60 increase हो रहा है 500 एक बर मैं आपको दोबारा समझा देता हूँ हमें question में बता रखा है कि जो भी increment हो रहा है वो increment sale budget पे हो रहा है तो यह है current year का sale budget ठीक है तो current year का sales यह है तो 400 units यह लिख दी मैंने 10% increase होना है 10% increase कर दिया फिर 60 increase होना है 60 or increase कर दिया तो यह 500 हो गया और rate की बात करते है तो rate हमारा 9 रुपे था अब बोल रखा है एक रुपे से बढ़ाना है तो rate हो जाएगा 10 रुपे का यह 5000 units होने की उम्मीद है यह की बात करते है तो यह की है 300 तो यह में 20% increase होगा 360 40 increase होगा 400 तो 400 units rate 21 तक हम हो गया एक रुपे से 20 रह गया 8000 900 units 13000 अब हम west की बात करते है यह east था west west की बात कर लेते है तो x और y हमारा 600 unit पहले है 5% बढ़ रहा है 630 70 unit बढ़ रहा है तो 700 units हो जाएंगे एड़ रेट 10 7000 ठीक है और उसके बाद y की y की हमारी जो unit थी वो 500 थी इसमें 10% बढ़ रहा है 550 प्लस 50 600 बीस रुपे के साब से तो 12000 हो जाएगा टोटल 1300 और 19,000 900 और 1300 2200 और 13 और 19 32,000 तो sales budget बहुत ज़्यादा असान है बस थोड़ी सी calculation है question में सब कुछ दे रखा है आपको आपको सब कुछ दे रखा है बस उस information को आप लोगोंने इस्तिमाल करना है जैसे हमने बात की थी कि सबसे पहले हम sales budget बनाएंगे और एक पर sales budget बन जाएगा तो उसके बाद next हमारा production budget होगा क्योंकि हम production sale के हिसाब से करेंगे ठीक है sale जितनी होने की उमीद है उसके हिसाब से हिसाब से हिम production करेंगे तो after preparation of sales budget हम बनाएंगे production budget अब sale budget बन गया production budget की जोरत है it is a plan of forecast of the output of the business divided into various products हमारे पास अलगलग product हो सकते है हम लोग क्या करेंगे अलगलग product का हिसाब किताब लगाएंगे कितनी sale होने की उमीद है और हमें कितना माल अपने पास में रखना है बच्चों ये तो हो नहीं सकता कि अगर हमारी sale होने की उमीद है 10,000 units तो हमारा output भी 10,000 unit करेंगे हम और last में जो हमारे पास sale करने के लिए आएगा 10 unit चाहिए तो 10 unit रखी हैं ले ले भई ऐसा नहीं होता है हमें अपना stock maintain करना पड़ते है आप suppose करिए अंदाज रगाए एक shop पर जाते हैं आपको pen खरीदना है stationary की shop पर जाते हैं और आप जाते हैं कहते हैं मुझे एक pen चाहिए वो आपको एक pen रख देता है और वो कहेगा आपसे कितने pen चाहिए हैं आपको आप कहेंगे मुझे तो एक चाहिए कहता यह रहा आपको कहें भाईया variety दिखाओ मुझे बहुत सारे pen देखने हैं लेना यह कहें लेकिन देखने बहुत सारे तो ऐसा नहीं है न कि एक चीछ चाहिए जितनी सेल होने की उम्मीद है उतना ही बस माल रखेगा माल तो हमें बहुत सारा रखना पड़ेगा तो इस टॉक जो है वो भी तो हमें बनाना पड़ेगा जो माल बेचने की उम्मीद है वो भी बनाएंगे जो माल रखना है वो भी बनाएंगे तो closing stock भी हम बनाएंगे अपने पास तो जो हमारा budgeted production है वो नाकिवल sales के equal है प्लस हमें जो stock maintain करना है वो भी हम बनाएंगे और जो पहले से रखा है वो हमें बनाने की जोद नहीं है वो minus हो जाएगा तो कुल मिलाकर कहनी यह है कि हमारे पास अलग-अलग अगर quarter है तो हमने जो sale है वो plus closing stock minus opening stock तो हमारे पास production आ जाएगा जो हमने बनाना है तो कुल मिलाकर एक simple सी बात है sales plus estimated यह estimated sale है plus estimated closing stock minus estimated opening stock और यह हमारा production आ जाएगा production budget आईए मिलकर करते हैं question number 4 यहाँ पर हमें production budget बनाना है तीन महिने के लिए जो 31 मार्च को end हो रहा है और हमारे पास चार product है तो कैसे करें कैसे करें चार product है A, B, C, D ऐसा भी बना सकते हैं ठीक है ऐसा इसलिए बना रहा हूँ मैं कोकि मुझे जो है sales में plus करना है closing stock minus करना है opening stock अगर मैं ऐसे ना करकर इसको इस तरीके से बनाऊँगा A, B, C, D क्योंकि question में ऐसा दिया है ऐसा बनाना easy है, ऐसा मजदारी है मैं ऐसा भी बना सकता हूँ लेकिन इस situation में मुझे ये लिखना पड़ेगा sales plus closing minus opening तो ऐसा भी हो सकता है equal to production तो ऐसा भी बना सकता हूँ मैं तो बनाना शुरू करते हैं मैं दोनों तरीके से बना कर बता देता हूँ मुझे कोई tension नहीं है एक ही जो sales होने की उमीद है वो 10,000 closing stock होने की उमीद है 3,000 इसके मतार 13,000 चाहिए लेकिन 2,000 पहले से हैं तो इसके मतार मुझे 11,000 units बनानी पड़ेगी यहां बनाता तो मैं कहता कि sales मुझे 10,000 plus 3,000 का मुझे closing stock चाहिए 13,000 minus 2,000 का opening है 11,000 production तो चाहिए आप ऐसा बनागी है चाहिए ऐसे बनागी है को tension यह दोनों ही ठीक है B की बात करें B की sale 15,000 closing 5000 total 20,000 minus 3000 output production होना चाहिए 17,000 C sale 13,000 plus closing stock 3000 16,000 minus opening stock 4000 12,000 ठीक है इसके बाद D की बात करते हैं D है 12,000 plus 2000 14,000 minus 3000 11,000 तो 11,000 17,000 12,000 और 11,000 total मिला कर 51,000 units हमारी total production होने की उम्मीद है इन तीन महिने में चाहिए तो ऐसे भी कर सकते हैं B के लिए अब हम देखें तो 15,000 plus 5000 minus 3000 तो 18,000 17,000 तो इस तरीके से हम लोग बना सकते हैं दोनों मेथड हमारे काम करेंगे ठीक है बहुत सिम्पल है production budget कोई tension नहीं है चलिए question number 5 पर आ जाते हैं question number 5 हमें क्या कह रहा है कि C limited है एक हमारे पास और C limited में दो product है A और B sales हमारी sales budget हमें दिया हुआ है दोनों का quarter wise opening stock बता रखा है stock opening first january का और closing stock बता रखा है तो सारी information है हमें बनाना है production budget बनाते हैं आपको पताईए production budget के लिए हमें क्या करना पड़ता है तो ऐसी बनाऊ जैसा लिखा है production A, product A और product B तो product A, product B और quarter wise बनाना है quarter 1, quarter 2, quarter 3, quarter 4 फिर मुझे यहाँ पर sales वगर प्लस माइनस करना पड़ेगा ठीक है दूसरा रास्ता क्या है मेरे पास जल्दी बताओ quarter 1, quarter 2, quarter 3, quarter 4 इसमें product A, product B product A, product B ऐसा भी कर सकता है तो मेरे पास बन जाएका की वहिया कितना है दूसरा यह हो सकता है product A, product B quarter 1, quarter 2, quarter 3, quarter 4 ऐसा भी बना सकता हूँ तो हमारे पास बहुत सारे रास्ते हैं budget बनाने के लिए कोई tension नहीं है बेस समय करना क्या है plus minus करना है sale में plus करना है closing और minus करना है opening तो product A को पहले मैं बनाता हूँ ठीक है product A quarter 1 sales कितनी है 1000 quarter 2 2360 quarter 3 2160 quarter 4 2048 total ठीक है अब हम इसमें plus करेंगे closing stock तो quarter 1 का closing stock उसके लिए क्या बता रखा है मैं stock position ending first second third quarter है percentage of next quarter sale next quarter की sale का 50% इसका मिलब अगर मैं closing stock quarter 1 की बात कर रहा हूँ तो ये हमारी इस sale का 50% हो जाएगा यहां इस sale का 50% यहां इस sale का 50% तो कितना हो जाएगा 2380 का 50% तो 2360 का 50% 2360 का 50% 1180 2360 का 50% 1180 तो यह हो गया 2180 minus opening stock अब opening stock हमें दे रखा है percentage of first quarter sales 20% तो हमारे को जो first quarter की sale है यह इसका 20% opening दिया हुआ है तो यह आ जाएगा 1000 का 20% 200 तो यह हो जाएगा 1980 production first quarter की अब हम second quarter की बात करते है जो यहां का opening stock है वो यहां का closing stock यहां का opening हो जाएगा चलो उसकी बात बात में करेंगे 2160 का 50% 1080 यह हमारा closing stock है quarter 2 का total हो गया 3440 और जो opening stock है quarter 2 का quarter 2 का opening stock मतलब quarter 1 का closing quarter 1 का closing किसके खुल है quarter 2 के opening के तो quarter 2 का opening क्या होगा quarter 1 का closing 1180 तो 3440 minus 1180 2260 2260 हमारा quarter 2 का production आ गया अब हम quarter 3 की बात करते हैं quarter 3 में quarter 3 में हमारे पास 2480 का 50% 1240 यह closing stock आ गया plus 260 3400 अब quarter 3 का opening क्या होगा quarter 2 का closing 1080 2320 आ जाएगा हमारा बहुत असान है अगर आप ध्यान से समझेंगे तो बहुत असान है को टेंशन की बात नहीं है अब quarter 4 का closing quarter 4 के closing के लिए हमें बता रखा है 2200 सीधा दिया हुए 2480 plus 2200 4680 इसमें से माइनस कर देंगे opening जो पिछली भार का closing है वो इस साल का opening है 1240 340 440 तो यह 340 2320 2260 और 980 तो टोटल 10,000 का हमारा आटपुट है प्रोड़क्ट ए का प्रोड़क्ट ए का आटपुट है हमारा 10,000 यूनिट्स अब हम बात करते हैं दूसरे नंबर पर प्रोड़क्ट B की बिलकुल ऐसी quarter 1, quarter 2, quarter 3, quarter 4 और total तो quarter 1 की सेल कितनी है इसकी 2,000 quarter 2 की सेल 1,000 1,250 और 750 टोटल बंद करते हैं अब हमारे पास है closing stock closing stock के लिए बोला हुआ है यहाँ पर भी next quarter की सेल का 50% हमारा closing stock हो जाएगा तो यहाँ quarter 1 में next quarter की सेल का 50% 500 यह closing हो गया यहाँ पर 50% 625 यहाँ 50% 375 और last में closing stock 1,000 दिया हुआ है तो यह हमारी सेल्स है यह हमारा closing है 2500 1,625 1250 प्लस 375 अगेंस 1625 और 1750 माइनस opening जो opening stock है वो same quarter की सेल का 100% है इसका 100% 2000 तो 500 का हमारा output हो जाएगा फिर हमारी जो पिछली बार का closing है वो next time का opening हो जाएगा 1,125 उसके बाद फिर हमारा जो closing है next time का opening हो जाएगा 1000 और closing 1375 जो total output है 500 प्लस 1125 प्लस 1000 प्लस 1375 4000 का output total product B का होगा total मिलाकर हमारा 14,000 यूनिट्स का output होगा A और B का मिलाकर तो production बजट में sales plus closing stock minus opening stock करना है sale भी finish goods की होती है closing stock भी finish goods का होता है और opening stock भी यहाँ पर finish goods का ही हम लेते है एक question हो रहे है हमारे पास जो हमें बताएगा कि भाया हमें कितना information जो जो information दी हुई है उसके बारे में हमें बात बता रहा है तो question number six है ये कह रहा है कि delimited है और ये produced करता है एक single product sales हमें budget बना रखा है sales हमें already दे रखा है अलग-लग quarter wise sales हमें already given है अब हमें बता रखा है 2016 में opening stock 4000 होने की उमीद है और closing stock 6500 होने की उमीद है production जो है वो हमारा scheduled है इस तरीके से कि two-third of the current quarter sale और one-third of the following quarter demand ये हम production करते हैं तो production हमारी पहले ही एक महिना जल्दी हो जाता है कैसे अभी हम उसके बारे में बात करते हैं क्या question में लिखा है quarter one में हमारी जो production है two-third of the current quarter मतब इस में हमारी तीन महिने है इन तीन महिने में से two-third मतब दो महिने की हम production इस quarter की जो sale है उसकी production इसी quarter में करते हैं दो महिने की तीन में से और एक महिने की कैसे जल्दी कर लेते हैं क्या रखा one-third of the next quarter demand तो quarter two में भी तीन महिने है लेकिन इस तीन महीने का वन थार्ड मतलब एक महीना हम इसी quarter one में कर लेंगे quarter two की एक महीने की sale जितनी है उसका production quarter one में कर लेंगे तो कुल मिलाकर कानी यह है कि quarter one में दो महीने की sale quarter one की और एक महीने की sale quarter two की production होगा quarter two में दो महीना quarter two की sale का एक महीना quarter three की sale का production होगा तो यहां closing stock कितना निकल कर आएगा quarter one में quarter one में जो closing stock होगा वो ये होगा quarter two की sale क्योगी quarter two की जो एक महीने की sale आपने advance में माल बना लिया है वो विका तो है नहीं अभी यह closing stock है तो एक महिना जो quarter 2 की sale है यह closing stock होगा quarter 1 का ऐसी quarter 2 का closing stock क्या होगा एक महिना quarter 3 की sale तो बच्चों जो closing stock होता है इस quarter का वो पिछले quarter का opening हो जाता है इस लिहाज से यहाँ पर जो opening आएगा वो होगा जो पिछले quarter का closing होगा मतलब एक महिना quarter 1 एक महीना quarter two इस तरीके से चलेगा अभी मैं question करूँगा तो आपको दोबारा सिखा दूँगा समझा दूँगा ये सारी बात बहुत simple है थोड़ा सा आपको ध्यान देकर समझना है बहुत जादा नहीं समझना थोड़ा सा समझना है चले आगे बता रहा हमें कि एक unit को बनाने में कितना material लगता है तो एक unit को बनाने में कितनी labor के hours कितना material यहां लेका direct material 10 pound लगता है 50 पैसा पर pound के हिसाब से LBS pound के लिए use होता है जैसे आब market में उन खरीदने के लिए जाए बूल खरीदने के लिए जाए, तो upon के हिसाब से मिलती है, वो, डारेक्ट लेबर है, time के हिसाब से, variable overhead time के अज़े है, fixed overhead time के हिसाब से है, हमें production budget बनाना है, 2016 का quarterly, और number of units कितिनी produced होगी, total labour, variable overhead, fixed overhead, material, सब कुछ बताना है कितना होगा, selling price अगर 18 रुपए है तो कितना profit होने की उम्मीद है और कौन से quarter में break even आएगा तो बहुत सारी बाते पूछ ली इन्होंने तो हमसे इतना ग्यान तो हमारे पास है वी जी इतना यह बढ़वाना चाहरे हैं हमसे हाँ आप लोग बच्चे बहुत होश्यार हैं और समझदार हैं इसलिए मेरा मन कर रहा है कि आपको यह ग्यान थोड़ा सा बाठ दिया जाए चलिए शुरुआत करते हैं हमें बनाना है quarterly sales का हिसाब तो quarter 1, quarter 2, quarter 3, quarter 4 और total sales 12,000 units 15,000 units 16,000 units 18,000 units तो यह थो हमारी total sales हो गई ठीक है अच्छा यहाँ पर हमें वह वाला formula नहीं लगा रहा कि sale plus closing minus opening क्योंकि हाँ सीधा बता रखा production कितनी है production कितनी बता टौर्द कि हमारा किया production 2 3rd of the current quarter sales 2 3rd of current quarter sales मतलब की 12,000 का dw Buddy 15,000 का 2 3rd 16,000 का 2 3rd और 18,000 का 2 3rd करन क्वाटर की सेल का 2 3rd 8,000 10,000 16,000 इंटू 2 बाई 3 10,667 और 12,000 अब बात करते हैं 1 3rd of next quarter sales 1 3rd of the following quarter sales तो अगली सेल है हमारी 12,000 15,000 15,000 का 1 3rd 5,000 16,000 का 1 3rd 5,333 18,000 का 1 3rd 6,000 और closing inventory हमें बता रखा है 6,500 तो ये closing inventory क्या होगी जो मैंने आपको बताया था closing inventory दो बारा से समझो देखिए हम quarter 1 में quarter 4 की बात पताता हूं चलो quarter 4 में हमारी जो production होगी वो होगी दो महीना quarter 4 का और एक महीने की production quarter 1 of next year तो हम sale करेंगे ये ये हमारे stock में रहेगा closing stock एक opening stock भी होगा वो होगा एक महीने की sale quarter 4 की क्योंकि वो पिछली बार हमने बना ली होगी तो ये भी sale हो जाएगी इस बार और ये closing stock हो जाएगा तो closing stock next quarter की sale का one month होगा तो यहाँ पर हमें already दिया है closing stock 6500 तो ये 6500 one third है next quarter की sale हम चाहें तो इसे 3 से multiply करके next quarter की sale का अंदाजा बता सकते हैं कितनी हमने सोच रखी है लेकिन उसका हमें कुछ करना नहीं है तो अब हम production निकाल कर तयार हो गए 13,000 की production होगी first quarter में 15,333 unit की production होगी second quarter में 16,667 की third में और 18,500 की fourth में और जो total production होगी वो 63,500 होगी पहला काम हमने कर लिया quarter wise हमने देख लिया कितना हैं लेकिन हमने केवल unit produced हैं निकाली हैं और हम लोगोंने अभी ये नहीं देखा कि इसके अंदर total cost और direct labor variable overhead और ये सब क्या आएगी तो ये भी हम पता लगा लेते हैं कि कौन-कौन सा खर्चा कितना आएगा तो हमें हरी की cost और निकालने हैं quarter 1, quarter 2, quarter 3, quarter 4 production production हमें पता चल गी 13,000 15,333 16,667 और 18,500 ये हमारी production है अब सबसे पहले हमारा जो expense है वो material का है ये हमें standard cost वन यूनिट का दे रखा है direct material वन यूनिट में 10 पौन लगता है और एक पौन पचास पैसे का है तो इसका 5 रुपे पर यूनिट का खर्चा आ गया तो हम material का खर्चा 5 रुपे के साब से लिख लेते हैं तो 13,000 into 5 हमारा 65,000 रुपे का खर्चा आ जाएगा 65,000 पार्च रुपे के हिसाब से 76,665 ये तो production थी ये रुपीज में हमारी cost आने लगी 16,667 into 5 83,000 335 और quarter 4 की sale है हमारी 92,500 अब हम labor की बात करते है labor labor है 1.5 hours per unit 1.5 hours per unit और एक घंटे का 4 रुपे तो पर युपे 6 रुपे का expense हो गया labor का ये बाफिर से एक unit को बनाने में 1.5 hours लगते हैं डेड़ घंटा और एक घंटे का 4 रुपे तो डेड़ घंटे का 6 रुपे तो 6 रुपे पर unit का labor का खर्चा आ गया तो 13,000 इंटो 6 हमारा हो गया 78,000 91 998 वैसे ये 92,000 है round off करने की वज़े से फरकार है 1,02 ये actual में 1,00 है 1,11,000 next है variable overhead 1.5 पर hour कैसे variable overhead एक घंटा 30 मिनट बता 1.5 hours और एक रुपे घंटे के हसाब से डेड़ रुपे का खर्चा आ जाएगा तो variable overhead हमारा डेड़ रुपे के हसाब से एक रुपे 50 पैसे के हसाब से खर्चा आ जाएगा तो 13,000 इन्टू 1.50 पैसा ये होता है हमारा overhead 19,500 23,000 25,000 और 27,750 इसके बाद next expense है fixed overhead जो 2 रुपे घंटा है और हमने सोचा है साल बर में 90,000 घंटे लगेंगे तो fixed overhead 90,000 घंटे लगेंगे 2 रुपे के हसाब से 1,80,000 एक साल का खर्चा होगा 4 quarter है 45,000 रुपे हर एक quarter का खर्चा हो जाएगा तो 45,000 रुपीज fixed overhead का खर्चा हो जाएगा तो 45,000 45,000 45,000 45,000 तो ये total हमारी total cost होने की उमीद है कितनी अगर मैं इसमें क्योंकि आगे मुझे break even point भी निकालना है तो total variable cost चली वो निकाल लेंगे total cost निकाल लेता हूँ 65,000 78,000 19,500 और ये total variable cost है total variable cost 1,62,500 और total cost 2,7,500 ये हमारे पास एक first quarter की cost आगई उसके बाद 76,000 वैसे variable cost हम बहुत अराम से निकाल सकते हैं 5 रुपे, 6 रुपे, 11 रुपे और 1 रुपे, 50 पैसे 12 रुपे, 50 पैसे 12.5 को अगर मैं multiply करता हूँ 13,000 से तो ये आए जाता है total variable cost is at the rate 12 रुपीज 50 पैसा 12 रुपे, 50 पैसे के साबसे हमारा expense आ जाएगा अब हमारे पास next quarter की अगर हम cost देखें तो ये भी 12 रुपे के साबसे आ जाएगा तो 15,333 into 12.5 तो ये भी हमारी total cost आ रहेगी 1,91,663 1,91,663 ये variable cost आ रहेगी और इसमें plus 45,000 कर देंगे तो total cost आ रहेगी 2,36,663 और ये है 16,667 into 12.5 ये variable cost आ रहेगी 2,08,337 or total cost 2,53,337 18,500 into 12.5 2,31,250 और total cost 276,250 तो हमारे पास ये total cost आ गई हम से second part में बुला है कि अगर selling price 18 rupees है तो हमारा budgeted profit कितना होने की उम्मीद है तो हमें total cost भी पता चल चुका है अगर अब मैं total cost पता लगाने के बाद sales हमें पता ही है तो हम total profit तो बड़े आराम से निकाल सकते हैं तो करते हैं कारे करम और निकालते हैं sales लगते हैं तो sales हमारे पास कितनी हो जाएगी at the rate sales यह total sales है हमारे पास 12,000 plus 15,000 plus 16,000 plus 18,000 तो जो sales होने की उम्मीद है वो है 12,000 15,000 16,000 और 18,000 61,000 units at the rate रुपीज 18 तो 10,98,000 रुपीज की तो हमारी sale होगी ठीक है अब इस में से हम less करेंगे variable cost variable cost at the rate 12.5 आजएगी 12.5 रुपे के हिसाब से variable cost तो 61,000 units into 12.5 तो 7,62,500 हमारा variable cost हो गया तो इस sale में से variable cost less कर देते हैं तो उसको हम contribution बोलते हैं हम पहले बात कर चुके हैं इसके बारे में इन केस नहीं करा तो आप marginal costing पहले पढ़ लीजिए आपको सारी detail पता चल जाएगी उसमें contribution आगे 335,500 मैं आपको हलका सा अंदाजा भी बता देता हूँ इसके बारे में कि ये क्या है contribution क्यों contribution बोल रहे हैं और ये होता क्या है इसके बारे में भी मैं आपको बता देता हूँ देखिए आपको पता यह है जो sales होती है वो cost plus profit होती है और जो cost होती है उसमें variable cost fix cost होती है और profit अगर मैं इस variable cost को इधर ले जाँ तो sale minus variable cost is equal to fix cost plus profit इसे हम contribution का नाम दे देते हैं अब इस contribution में से अगर मैं fix cost less कर दूँ तो मेरा answer क्या आएगा profit तो यही काम कर रहा हूँ मैं इसमें से less कर रहा हूँ मैं fixed cost fixed cost हमने calculation करी रखा है total fixed cost 1,80,000 है तो 3,35,500 वाइनस 1,80,000 तो 1,55,500 रुपीज का हमें profit होगा ऐसा हम अंदाजा लगा सकते हैं तो second part का भी हमने answer निकाल लिया अब हम बात करते हैं third point की जो है कौन से quarter में हमारा break-even point आएगा break-even point भी marginal costing में है और आपने शायद economics में बहुत पहले पढ़ा रहा हो 11th में या 12th में तो बच्चो break-even point का formula क्या होता है जिसे हम short में BEP बोल देते हैं यह होता है fixed cost upon contribution per unit बच्चो fix cost है 1 lakh 80,000 contribution per unit contribution होता है sales 18 minus variable cost 12.5 तो 1 lakh 80,000 divided by 12.5 18 minus 12.5 means 5.5 तो 1 lakh 80,000 divided by 5.5 हमारा 32,727 units जब बिकेगी तो यह break-even point होगा break-even point या break-even sales होता है sales का वो level जहाँ पर हमें ना तो profit हो ना ही loss हो add power हो जाए इसके लिए अगर आपने अभी तक नहीं पढ़ा है तो marginal costing पढ़ लिजेगा तो अब break-even point हमें कौन से quarter में आएगा तो quarter 1 की sale कितनी है 12,000 break-even point तो नहीं आएगा quarter 2 की sale कितनी है 15,000 27 total अभी भी break-even point नहीं आएगा और इसके बाद में हम बात करते हैं quarter 3 की quarter 3 की sale है 16,000 तो 27,000 plus 16,000 43,000 तो हमारा यह level achieve हो जाएगा तो हम कहेंगे quarter 3 में break-even point आएगा तो question हमने किया बहुत बढ़िया बहतरीन गजब का question जिसके अंदर बहुत सारा काम करना था मुझे तो बहुत मज़ा आया उमीद है आप लोगों को भी खूब मज़ा आया होगा इसमें चलिए हमारे पास अब next budget है material budget हम लोगों ने सबसे पहले कौन सा budget बनाया था बच्चो जल्दी से बताएए हाँ जी बताओ बोलो बोलो सबसे पहले शाभाज sales budget अगर हमें पता चल गया हमारी कितनी sale होनी है तो उसके बाद हम क्या बता लगगया तो उसके शाब से हम क्या करेंगे production और एक बार पता चल गया कितना production करना है तो फिर हमें पता चल जाएगा raw material requirement कितनी है consumption कितनी होनी है फिर उसके हिसाब से raw material purchase budget बनाएंगे तो अब हम इस स्टेज पर आ गए है material budget हमें एक बार पता चल गया production कितना करना है तो फिर हमें material का भी पता चल जाएगा कि इतनी production करने के लिए कितना material जरूरी है हमें जो चाहिए तो यह जो budget है यह हमें बताएगा कितनी quantity की जरूर्थ है हमें output के लिहाज से metal budget में metal requirement budget होता यह क्या होता production multiply by raw material per unit एक unit में जितना raw material चाहिए उसे हम production output से multiply कर देंगे तो raw material requirement बिजट हैगा यह हमें बताता है कि कितनी raw material की जरूर्थ है output के लिए तो हमारा जो requirement per unit है एक पर हम निकाल लेंगे तो उसे multiply कर देंगे output से तो हमें पता चल जाएगा कितना production के लिए चाहिए और cost निकालने के लिए यह units हो गई और इसको cost per unit से multiply करके rupees में आ जाएगा कितना costing आएगे दूसरा है पच्छेस budget जितना raw material आपने production करना है consumed करना है उतना ही थोड़े ना खड़ीद होगे जैसे हमने बात करी थी sale जितना करना उतना ही थोड़े ना बनाएगे उससे ज़्यादा बनाएगे कम बनाएगे closing opening stock के हिसाब से पता चलेगा ऐसे ही material purchase उतना थोड़े ना करेंगे कि जितना raw material consumed होना closing stock के लिए भी खड़ीदेंगे लेकिन जो opening stock है वो तो नहीं खड़ीदना है तो यह हिसाब होई है जो हमने पहले पढ़ा था production into raw material per unit तो हमारा raw material consumed आ जाएगा लेकिन हम raw material consumed को नहीं खड़ीदेंगे क्योंकि हमें closing stock भी खड़ीदना है closing stock किस चीज़ का raw material का minus opening stock of raw material तो यह बिल्कुल वैसी budget बन गया जैसे production के लिए था usage plus closing stock minus opening stock तो यह हमारा बहुत ही असान हो गया question number 7 पर आते हैं sales director है affiliate के next year में उन्हें उम्मीद है 54 थाउसी unit बेचेंगे तो sale widget दिया हुआ है production manager को पता है two kinds of raw material लगते हैं इसे बनाने के लिए दो unit A की हो तीनी unit B की लगती है हमें finished का raw material का हमें opening closing दिया है और हमें एक quantitative chart बनाना है material 25 कितना करना next year तो इसमें अब तक का सारा ज्यान आपका उड़ेलना पड़ेगा सारा ज्यान इस्तिमाल करना पड़ेगा आप लोगों को तो अब तो हमारी जान पिचान बहुत हो गई बहुत समय से हम साथ में आप मुझे जहल रहे हैं मैं तो आपको इतना नहीं जहल रहा हैं आप मुझे ज़्यादा जहिल रहे हैं तो थोड़ा सा अब आप मुझे समझ गए हैं कि कैसे काम कराता हूँ मैं तो यहाँ पर solution जब करने लगेंगे तो सबसे पहले sales हमें दी हुई है कितनी 54,000 units मैं इसमें closing stock of finished goods add कर दूँ क्योंकि यह भी माल बनाना पड़ेगा मैं production बिजट बना रहा हूँ तो closing balance हमें बता रखा है finish goods का 14,000 है जिसको हमें 68,000 की जो थे लेकिन जो opening stock होगा वो तो हमें नहीं बनाना पड़ेगा तो opening stock of finished goods से 10,000 जिसकोंता 58,000 units हमारी production हो गई तो पहला काम हमने यह कर लिया कि production बिजट बना लिया और हमें यह पता चल गया कि 58,000 unit की production होनी है अब अगला काम क्या करें अगला काम हम यह करते है कि इसमें से A और B कितना जरूरी है requirement तो requirement है A की 2 unit तो 58,000 into 2 1,16,000 unit तो हमें A की चाहिए और B की 58,000 into 3 तो 1,74,000 यह हमें B की unit चाहिए plus closing stock A का closing stock 13,000 B का closing stock 16,000 तो यह हो गया 1,29,000 यह हो गया 1,90,000 minus opening stock opening stock 12,000 A का 15,000 B का तो यह total है 1,17,000 और 1,75,000 तो यह है raw material purchase budget अगर अब हमें एक unit का amount रुपीज में price दे रखा हुता हम रुपीज में भी raw material purchase निकाल सकते हैं तो यह था हमारा raw material purchase budget उमीद है आप लोगों को बहुत अराम से प्यार मुबबद में समझ में आ गया होका हम आते हैं question number 8 पर और question number 8 जो है वो हमें बताता है कि अलग-अलग महीने में कितनी sale होने की उमीद है और कितना finish stock का closing stock है raw material का कितना closing stock है हर एक production में 2 kilo raw material लगेगा पांच रुपे के हिसाब से हमें production budget बज़ट बनाना है units में raw material 25 बज़ट बनाना units में और रुपीज में half year के लिए तो बनाना शुरू कर लेते हैं हमें को टेंशन नहीं है आप लोग मेरे से जल्दी बना लेते हैं यह पता है आप बहुत तेज हैं तरार हैं और समझदार हैं तो हमें बनाना है 30 सितंबर तक के लिए ठीक है तो हमें information दी भी है 8 months के लिए और हमें budget बनाना है half year के लिए April, May, June, July, August, September और हमें दिया हुआ है क्या sales 12,000, 13,000, 9,000, 8,000, 10,000, 12,000 इसमें plus कर देता हुआ हुआ है closing stock of finished goods ताकि मुझे पता चल सके कितनी requirement है finished goods है 50% of estimated sale for the next month अगले महिने का 50% 65,000, 13,000 का 50%, 9,000 का 50%, 45,000, 8,000 का 50%, 4000, 10,000 का 50%, 5000, 12,000 का 50%, 6000, और October की sale है 14,000, इसका 50%, 7,000 तो योग्या 18,500, 17,500, 13,000, 13,000, 16,000, 19,000, minus opening stock अब opening stock के लिए क्या बोला गया है एप्रिल का opening क्या होगा अगर हम लोग अगले महिने का 50% इसी महिना finished goods रखते हैं closing ध्यान से सुनो एप्रिल का closing कितना है में की sales का 50% तो मार्च का closing कितना रहा होगा एप्रिल की sales का 50% और जो मार्च का closing है वो एप्रिल का opening है तो एप्रिल का opening है एप्रिल की sales का 50% यह वह जाएका 12,500 प्रोडक्शन तो प्रोडक्शन आएगा 12,500 अब यह जो closing है एप्रिल का यह opening बन जाएगा में का 6,500 तो यह हो जाएगा 11,000 45,000 तो यह हो जाएगा 8,500 4,000 9,000 हो जाएगा 5,000 11,000 और 6,000 13,000 तो यह तो हो गया production अब हम निकालते हैं raw material consumption budget raw material कितना consumed होगा तो question में लिखा है 2 kg होता है पर unit तो 2 kg के हिसाब से 12,500 यूनिट पर 2 के हिसाब से 25,000 हो जाएगा at the rate 2 kg पर unit तो 12,500 इंटो 2 25,000 किलो हमारा raw material लगेगा consumption होगा यहाँ पर 22,000 यहाँ पर 17,000 यहाँ पर 18,000 यहाँ पर 22,000 यहाँ पर 26,000 तो यह हमें जरूरत पड़ेगी raw material को consume करने की plus closing raw material closing कितना है तो यहाँ लिखा है raw material estimated consumption for the next month next month की consumption तो next month की consumption है 22,000 17,000 18,000 22,000 26,000 अब October की consumption कितनी है तो हमें October की consumption भी निकाल ली पड़ेगी तो October की sales कितनी है 14,000 और October का closing stock कितना होगा 50% estimated sale of the next month इसके मताब 12,000 का 50% 6,000 20,000 minus opening opening है 7,000 13,000 तो 13,000 into 2 26 तो closing stock है closing stock को raw material है next month का consumption 26,000 तो यह हो जाएगा 47,000 minus opening raw material opening इस बार का जो भी अब यहाँ पर ध्यान देने वाली बात है कि हमारा एप्रिल में raw material stock है closing may की consumption तो इसके मताब इस महिने का जो भी raw material ज़रो है था वो पिछले महिने खरीद का रख लिया होगा तो opening stock इसी महिने का जो consumption है 25,000 तो पच्चेस कितना करेंगे तो 47,000 minus 25,000 तो 22,000 हम पच्चेस कर लेंगे ऐसे यहाँ पर 22,000 plus 17,000 हमारे पास आगया 39,000 और opening क्या होगा जो पिछली बरकर closing है 22,000 तो 17,000 आगया अब यहाँ पर total हो गया 35,000 minus 17,000 18,000 तो यह हमारा budget आता जा रहा है कितना पच्चेस हमने करना है total 40,000 minus opening which is closing of previous month 18 so 40 minus 18 22 48,000 minus 22 26 and 52 minus 26 is 26,000 तो पच्चेस कितनी units में होना है यह हमने निकाल लिया यहाँ पर बोला गया था हमें rupees में भी निकालना है और units में भी निकालना है और rupees में भी निकालना है तो at the rate rupees 5 पर kg है तो room metal पच्चेस rupees में आ जाएगा 22,000 x 5 1,10,000 17,000 x 5 85,000 18,000 x 5 90,000 22,000 x 5 1,10,000 26,000 x 5 1,30,000 और 1,30,000 तो हम लोगों ने हर एक चीज जो question में पूछी थी वो निकाल ली अगर हमें इन सब का भी total करके निकालना चाहे है total कितना amount purchase होगा पूरे साल में तो 6,55,500 रुपीज होगा यह हमारा question number 8 था अब हम आते हैं question number 9 पर थोड़ा सा different है लेकिन अच्छा है थोड़ा सा दिमाग लगाना पड़ेगा जिसमें थोड़ा सा दिमाग ओल लगाना है अपड़े ज़्यादा लगाना पड़े वो तो अच्छा हो जाता है आपके लिए तो यह वजट है हमें working days बता रखे है production अलएडी दे रखे है logi production वजट तयार है purchases हमें बता रखे है कौन-कौन से महीने में करनी है opening romatil per unit romatil बता रखा है opening romatil stock, closing romatil stock FIFO के साफ़ से हमें quarterly और annual purchases romatil value और weight wise चाहिए और closing quarterly stock weight and value wise चाहिए चलिए आप video post करके चाहिए तो तसली से question को इबर और पढ़ सकते है और अराम से पढ़ सकते है अब हम question करने के लिए तयार है quarter है हमाने पास quarter one quarter two quarter three quarter four production हमें बता रखे है 65 days में रोजन 100 होगा तो 65 hundred का production होगा 60 into 110 66 hundred 55 into 120 66 hundred again 50 into 126 63 hundred तो यह हमारी production आ गई कि कब कितनी production हमने करनी है ठीक है total तो हमें तो हमें तो हमें रो मेटिरियल का चाहिए यह production है तो रो मेटिरियल हमें चाहिए दो किलो के हिसाब से लग रहा है तो यहां पर कितना लगेगा 13,000 किलो 13,200 किलो 13,200 किलो 63 hundred 12,600 किलो और 52,000 किजी और हमें पूछा है value wise बताओ rate है इसका अच्छा यह रो मेटिरियल requirement आ गया कि हमें total पूरे साल में 52,000 किलो ग्राम रो मेटिरियल की requirement है अब 25 बजट बनाते है plus closing रो मेटिरियल stock closing stock को रो मेटिरियल है 2000 किलो minus opening रो मेटिरियल 4000 किलो तो इसके अच्छा हमें 50,000 किजी पूरे साल में 25 करना है 25 बजट आ गया 50,000 किजी अब हमें ये भी पता चल चुका है कि हम first quarter में 30% खरीदेंगे तो इसका मतलब 50,000 का 30% हम 15,000 किलो first quarter में खरीदेंगे और उसका rate भी है एक रुपए तो पंदर हजार रुपे का माल हम खरीदेंगे first quarter में second quarter में हम कितने का खरीदेंगे 50% तो 50,000 का 50% 25,000 किलो खरीदेंगे और rate होगा एक रुपए पांच पैसे तो 25,000 इंटू 1.05 26,000 250 रुपे का माल हम quarter 2 में करीदेंगे quarter 3 में हम करीदेंगे 50,000 का 20% 10,000 किलो और एक रुपए 1.125 के हिसाफ से 15,000 250 रुपे का माल खरीदेंगे तो पूरे साल में कितने की purchases हो गई 11.250 प्लस 26.250 प्लस 15,000 52,000 500 रुपीज की पूरे साल में हमने purchases कर ले अब हमें पूछा है B पार यह A पार का अंसर आगे B पार पूछा closing quarterly stock by weight and value तो यह कैसे करेंगे इसे समझते हैं quarter 1 quarter 2 quarter 3 quarter 4 इसमें हमें units amount units amount units amount और यूनिट्स और amount यूज करना है देखें सबसे पहले बात हम करते हैं कि closing quarterly stock हमें पता लगाना है तो सबसे पहले opening stock opening stock हमारा raw material कितने का है 4000 किलो 4000 units है 4000 रुपे की है plus purchases purchases है 15000 unit 15000 रुपे की तो इसमें तब 19000 unit 19000 रुपे की हो गई minus consumption तो पहली बार जो पहले महीना हमने एक consumption करना है वो 13000 किलो करना है तो एक रुपे के हिसाब से 13000 रुपे की आएगा तो इसके मतर closing stock पहले quarter में 6000 units 6000 रुपे की आएगे अब हम बात करते हैं quarter 2 की जो closing stock है quarter 1 का वो opening stock हो जाएगा quarter 2 का purchases 25000 किलो 26000 रुपे का तो हमारे पास 31000 units अवलेवल हैं 32000 250 की अब consumption हो रही है consumption होती है FIFO first in first out तो यहाँ पर consumption कैसे होगी हमारी जो consumption है 13200 किलो है उसमें से 6000 6000 6000 वाली 6000 एक रुपे के हिसाब से 6000 की और जो और जो consumption है वो 13200 है तो 7200 किलो 7200 किलो जो हमने यूज करा है वो इसमें से करा है जो एक रुपे पांच पैसे वला है 7200 एक रुपे पांच पैसे के हिसाब से 7560 तो हमारी 13200 की consumption होई है और वो भी 13560 रुपे में तो 13560 रुपे की consumption है हमारी ये हमारी 13560 और 13200 यूनिट्स तो हमारे पास 31,000 31,000 माइनस 13,200 तो हमारे पास 17,800 की यूनिट्स बची और जो एमाउन बची वो 18,690 की बची ये ओपनिंग हो जाएगा 17,800 यूनिट्स और 18,690 की फिर हमने पचेसिस किया है 10,000 किलो 11,250 का तो 27,800 हमारे पास यूनिट्स हो गई और एमांट हो गई 18,690 की प्लस 11,250 29,940 रुपीज है अब हमारी जो कंसम्शन है quarter 3 में वो 13,200 अगेन है 13,200 तो ये 13,200 कैसे आएगा ओपनिंग 17,800 है इसी में से 13,200 यूज होई होगी और इसका जो रेट है वो क्या है 18,690 डिवाइड बाइ 17,800 तो 1.05 का रेट है पिछली पारवाल है का 1.05 तो जो हमारी यूज हो रही है 13,200 ये 13,200 हमारी 1.05 के साथ से यूज हो रही है 13,860 इंटो 13,200 13,860 तो 13,860 का हमने यूज कर लिया 27,800 माइनस 13,200 तो 14,600 के हमारी यूज हो गई और एमाउंट हमारे पास आ गई 16,080 जो अगली बार का ओपनिंग बन गया पर्चेशेस लास्ट कौर्टर में तो है नहीं और जो कंजम्शन है 12,600 है 2000 का क्लोजिंग स्टॉक हो गया हमारे पास और जो अमाउंट है वो सारी की सारी इसी में से यूज होगी 14,600 में से जो 14,600 है हमारे पास ये 14,600 इसका ब्रेक अप क्या है इस 14,600 जो पीछली बार का क्लोजिंग था इसमें 10,000 रुपए 10,000 यूनिट तो 1.125 वाली है और 4,600 यूनिट इसमें 1.05 वाली है इसलियास से टोटल 14,600 होता है तो जब हम इसमें से इशू करेंगे फीफो कंसम्शन करेंगे तो 4,600 तो ये कंस्यूम्ड हो जाएंगी 4,600 1.05 के हिसाब से 4,830 की और 12,600 में से 4,600 ये हो गई तो बागी बची 8,000 इसमें से 8,000 1.125 9,000 रुपए की टोटल 13,830 रुपए की यूज हो गई 13,830 रुपए की और जो क्लोजिंग स्टोंक आया वो आया हमारा 2,250 दोबारा से एक बढ़ बता देता हूँ कि जब फीफो होता है 1st in 1st out तो हमारा ये जो quarter 4 का opening है इसका break up है 4,600 ये rate का और 10,000 नई rate का जब consumption होगा पहले इसमें से होगा 4,600 फिर इसमें से होगा 8,000 ताकि 12,600 का consumption हो जाए इनके rate लगा दी ये consumption आ गया वागी balancing figure आ गई तो closing, quarterly, weight और value wise ये भी हम लोगों ने calculate कर लिए अब हम बात करते हैं direct labor budget की पहले हमने पढ़ा था direct material budget material consumption का पता लगाने के बाद हम पता लगाना चाहते हैं कि हमारा labor का कितना expense आ रहा है direct labor budget में labor की cost हमारी हमें आपको पता ही है indirect और direct labor cost होती है और हम direct labor, indirect labor का budget बनाते हैं ताकि हमें labor cost का पता चल पाए direct labor budget से हमें पता चल पाएगा कितने number of employees चाहिए क्योंकि अगर हमें output करने के लिए जितने लोगों की requirement है वो सारे के सारे लोग हमारे पास जब काम करने के लिए आएंगे तो कितने लोग हमें चाहिए है कितने लोग काम का निगली आएंगे कैसे पता चलेगा इतना output चाहिए वो कहां से पता चलेगा production budget से पहले sale budget बनाएंगे फिर production budget फिर कितने घंटे काम चाहिए होगा एक आदमी एक दिन में कितना घंटे काम करता है एक महिने में कितना घंट है यह सारी calculation हमें कंदी पड़ेगी तो किस type का आदमी चाहिए कौन सी grade का आदमी चाहिए तो यह हमें सब information पता चल पाएंगे ठीक है ना? डारेक्ट और इंडारेक्ट लिबरार्स दोनों पता चलेगा चले हम आते हैं question number 10 पर question number 10 की help से हम सीखने की कोशिश करते हैं edge limited है यहाँ पर 8 घंटा काम होता एक दिन में one week में six days हमेशा हम labor के chapter में भी हमने यही बात करी थी कि कुछ भी ने कहा हो तो एक दिन में कितना घंटा काम होता? 8 hours और one week में कितना days काम होता? six days, Sunday चुट्टी आप अब यह मत सोचो सर हमारी तो चुट्टी नहीं होती संड़े की तो संड़े चुट्टी हो जाती है आपकी आप बीज में भी चुट्टी मार लेते हो जो budget period है यह one year का है और हर quarter में कुछ घंटे खराब हो जाते हैं चुट्टी की वज़े से आप भी तो चुट्टी मारते हो holidays भी लेते हो कोई ओर reason भी होते हैं तो quarter basis पर 124 hours हमारे बेकार हो जाते हो direct labor per unit हमारे पर दो department है P और Q और दो product है A और B और वहाँ पर कितना कितना घंटे क्या क्या rate है इस सब बता रखा है unit जो हमें production budget के हिसाब से बनानी है वो भी बता रखी है prepare man power budget showing direct labor hours कितने घंटे काम होगा number of workers कितने worker की जोद पड़ेगी man power budget showing labor cost मतलब हमें सब कुछ पता लगाना है क्या क्या होगा चल यह बनाते हैं कि attention है आप तो बहुत समझदार बच्चे है यूँ ही बना देंगे इसे साथ साथ बनाना mood है तो बना लो नहीं तो बाद में करना पड़ेगा हाँ तो बच्चो हमसे पूछे जा रहा है man power budget बनाओ direct labor hours बताओ number of workers कितने चाहिए तो बच्चो हमें आप मुझे बता worker product product A या B के साथ से चाहिए या worker department के साथ से चाहिए तो मुझे पका यह कीना आपका जवाब होगा कि जो worker है वो department में काम करते हैं तो department wise worker की requirement है तो department P और department Q दोनों department में हम देखते हैं कितने worker की requirement है product A तो A product डिवाड़मेंट P product A एक यूनिट दो घंटा में एक यूनिट बनती है और हमें यूनिट बनाने ही कितनी है 10,000 तो हमें 10,000 डिवाइड बाइ 2 इसका मतलब दो घंटे में एक यूनिट बनती है सौरी दो घंटे में एक यूनिट बनती है तो हमें 10,000 यूनिट के लिए 20,000 आर्स की जरुत पड़ेगी अब हम बात करते हैं B डिवाड़मेंट B प्रोड़क्ट की एक घंटे में एक यूनिट तो 10,000 यूनिट के लिए 4,000 यूनिट के लिए क्योंकि 4,000 है 4,000 यूनिट के लिए एक घंटे में हमें 4,000 आर्स की जरुत पड़ेगी एक बाद फिर से गड़बर हो गया मुझे बताते हुए दोबारा से बतातो देखो बच्चो प्रोड़क्ट A डिवाड़मेंट P एक यूनिट के लिए 2 घंटा चाहिए डिवाड़मेंट P प्रोड़क्ट A 10,000 यूनिट्स हमें बनानी है और एक यूनिट में 2 घंटा लगता है तो हमें टोटल 20,000 घंटे की जोट पड़ेगी उसके बाद अगला बात करते हैं हमारे पास प्रोड़क्ट B है जिसकी 4000 यूनिट बनानी है तो 4000 यूनिट बनानी है और एक यूनिट को बनाने में प्रोड़क्ट B की एक यूनिट को बनाने में डिपार्ड़क्ट P में एक घंटा लगता है तो 4000 घंटे की जोट है तो डिपार्ड़क्ट P में हमें 24,000 आर्स की जोट है अब हम डिपार्ड़क्ट Q की बात करते हैं डिपार्ड़क्ट Q में प्रोड़क्ट A एक घंटे में बनता है तो 10,000 यूनिट्स बनाने के लिए एक घंटे में एक यूनिट्स बनती है तो हमें 10,000 आर्स चाहिए और एक घंटे में प्रोड़क्ट B बनता है तो 4,000 यूनिट्स प्रोड़क्ट B की बनाने हमें एक घंटे में बनती है तो 4,000 आर् आपाडमेंट में B के लिए चाहिएं तो टोटल 14,000 आर्स की हमें जोत पड़ेगी तो ये हमने सबसे पहले बताया कि डारेक लेबर आर्स की कितनी जोत पड़ेगी अब हमें बताना है नंबर ओफ वरकर्स की क्या जोत है तो हमें ये पता लगाने के लिए कितने वरकर इन वन इयर हमें बता रखा है वो 8 आर्स काम करता है वन वीक में 6 डेज काम करता है और आपको पता है वन इयर में 52 वीक होती है तो ये टोटल कितने आर्स हो गए 8 इन्टू 6 इन्टू 52 2,496 आर्स हो गए हमारे कुछ वेस्ट हो जाते हैं लीव की वज़े से और होली डेज की वज़े से अदर कोसिस की वज़े से लीव, होली डेज और ये होते हैं 124 आर्स फोर क्वाटर हैं साल में हर क्वाटर में 124 आर्स खराब हो जाते हैं तो येर में 4 क्वाटर होते हैं क्योंकि एक क्वाटर मेंस वन बै फोर ओफ वन फोर्थ पार्ट अफ वन येर त्री मन्स तो फोर क्वाटर वन येर में वन क्वाटर में 124 आर्स तो फोर क्वाटर में 496 आर्स वेस्ट हो जाएंगे इसका मदा एक वर्कर वन येर में 2000 आर्स काम करेगा एक वर्कर वन येर में कितना काम करेगा 2000 आर्स तो हम अल्रेडी कैलकुलेर कर चुके हैं डिपार्टमेंट पी में वन येर में 24,000 आर्स की रिक्वाइर्मेंट है और वन वर्कर 2000 आर्स का करेगा तो कितने वर्कर चाहिए आपको department P में number of workers 24,000 divided by 2,000 इसका मतब 12 workers की requirement है department P में और department Q में कितने वर्कर चाहिए 14,000 hours divided by 2,000 hours equal to 7 workers तो 7 workers चाहिए हमें department Q में तो ये तो हमारा first part complete हो गया जो हमें से पूछा जा रहा था कि आप क्या पता लगाए आप बताईए कि कितने hours की requirement है और कितने worker की requirement है दूसरा हमसे पूछा जा रहा है labor cost बताईए तो B part में ये A part का answer था B part का answer निकाल लेते हैं calculate कर लेते हैं कितनी cost लगेगी तो department P में और Q में कितनी cost लगेगी product A के लिए हमें पता 20,000 hours की requirement है और एक घंटा यहां पर एक रुपे का है तो 20,000 रुपीज तो यह हो गए उसके बाद department P और product B यह दो रुपे के साफ से 4,000 hours 2 रुपीज के साफ से 8,000 तो total 28,000 रुपीज का expense production department P में हो जाएगा अब Q की बात करते हैं Q में हमारे पास product A के लिए 10,000 hours की requirement है और एक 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 आर वन आर का 3 रुपे का खर्चा है department Q में product A के लिए 3 रुपे 30,000 रुपीज और 3 रुपे का ही है Q में product B के लिए जो हमने निकाला था 4,000 hours 4,000 hours into 3 रुपीज 12,000 total 42,000 तो दूसरा काम यह हो गया कि total 42,000 रुपीज का expense हो गया department Q में और department P में हो गया किदने का 28,000 रुपीज का अगर हमें product wise चाहिए तो product A को बनाने में 20,000 रुपीज का expense आएगा यहाँ जगे नहीं है total की इसलिए मैं यहाँ side में नीचे लिख रहा हूँ और B को बनाने में 8,000 रुपीज का expense आएगा total expense 70,000 रुपीज का होगा तो जो budget बनेगा हमारा labor budget 70,000 रुपीज एक साल का expense होगा जिसमें department P में 28,000, department Q में 42,000 और total 70 breakup product wise तो product A में 50 और product B में 20,000 रुपीज का expense होगा चली हम आते हैं question number 11 में और यह question बहुत अच्छा है जिसके अंदर अब तक का सारा काम इसमें आ जाएगा जितना भी अभी तक हमने study किया है G limited manufacture करते हैं और sale करते हैं एक single product जिसमें इन्होंने estimate किया है कि 126,000,000 रुपीज की sale होगी जिसमें 20% profit selling price पर होगा एक unit जब चाहिए 3 pond raw metal P 1.5 pond raw metal Q चाहिए और साथी साथ 7 गंटा मशीनिंग शॉप में और धाई गंटा assembly section में चाहिए जो over debt हम लेते हैं वो 33.33% labor पे लेते हैं factory पाँच दिन काम करती है एक हफता में 52 week में और on and average जो इनकी चुट्टी वगरा होती है वो 96, 80 और 64 hours एक साल में होती है ये holiday, statutory, leave वगरा है अरलग से कुछ details हैं जैसे P का purchase price क्या है Q का कितना है, machine shop में labor क्या है, assembly में labor क्या है हमारे पास employees कितने हैं, opening, closing stock, कितना है finished goods, raw material का You are required to calculate the number of units of the product proposed to be sold कितनी unit हमने इस साल में बेचनी है purchases, कितनी करनी है, raw material P और Q की और कितना machine shop और assembly section में हमारा capacity use होगी comment करना है अब question में पूछा तो हमसे सब कुछ है जितना अभी तक हम जानकारे रखते हैं तो एक-एक करके हम निप्टाते हैं एक-एक point को सबसे पहले हमसे जो पूछा गया है उसकी बात कर लेते हैं और सबसे पहले हमसे क्या पूछा गया है बच्चो number of units of the product proposed to be sold मतलब कि हमने कितनी unit बेचने के लिए बात करिये हमें पता है एक total साल में sales कितनी सोची है हमने sales हमने सोची है 126 lakh मतलब 1.26.000.000 रुपए की sales हमने सोची है इस मेंसे profit अगर हम हटा दें तो cost आ जाएगी profit कितना सोचा है 20% profit on selling price तो 20% profit अगर हम selling price का हटा दें तो यह 25,000,000 हो जाता है तो अगर हम यह हटा दें एक बार कि कितना हमें profit चाहिए तो बचा हुआ हमारी cost आ जाएगी एक करोड असी हजार रुपए यह हमारी total cost आ जाएगी ठीक है तो cost आ गई हमारी एक करोड एक करोड 26 लाक में से 25 लाक भी इस जाए लेस कर दिया एक करोड 80,000 रुपए की total cost आ गई अब अगर हम एक unit की cost निकाल लें किसी तरीके से तो हमें number of unit पता चल जाएंगी जो हमसे एक point में पूछा है तो एक unit की cost निकालें देखते हैं cost पर unit कैसे निकलेगी सबसे पहले इसमें material का expense होगा material के लिए बोला है कि एक unit के लिए 3 pond P चाहिए material P, 3 pond चाहिए और एक pond raw metal P आथा 6 रुपए का तो 3 pond 6 रुपए के हिसाब से 18 रुपए के होगे Q, 4 रुपए है पर pond और हमें चाहिए material 1.5 units LBS में तर पर और प्राइस है 4 रुपए तो ये 6 रुपए हो गया तो 24 रुपए पर unit का तो material का expense हो गया अब हम बात करते हैं labor की labor हमें चाहिए 7 घंटा machine shop में labor machine shop में 7 घंटा चाहिए और machine shop में 1 घंटे के 4 रुपए देने परते हैं assembly में और 3 रुपए 20 पैसे के हिसाब से तो 2.5 इंटो 3.2 तो 8 रुपए हमें तो total 36 रुपए हमें labor के चाहिए overhead के लिए हमें क्या बोला जा रहा है overhead overhead है 1 बाइ 3 मतलब 33.33% of labor तो 12 रुपीस हमारे overhead हो जाएंगे तो total 72 रुपीस की cost आ जाएगी एक unit की cost 72 रुपीस आ गई तो हमसे पूछा जा रहा है number of units to be sold in a year तो हमें पता है एक करोर 80,000 रुपे की cost है और एक unit 72 रुपे की है तो total जो units होंगी हमारे पास वो होंगी 1,40,000 units 1,40,000 units तो 1,40,000 units हमारी एक साल में बिकेंगी alternatively हम क्या कर सकते थे जो आपको solution में भी दिया है जो मैंने total cost निकाल लिया इससे total cost को मैंने ही निकालता और जो मैंने 72 रुपीस की cost निकाल लिया जो आता 90 रुपीस तो मैं sales 126,00,000 को 90 से divide करता तो भी मेरी sales units ही यह आती है 1,40,000 अब हमसे दूसरी बात purchases raw material P or Q की कितनी करनी है बच्चों मैंने आपको क्या सिखाया था सबसे पहले हमें sales budget बनाना है sales budget जो बन क्या है sales units अब इसके बाद हम बनाते हैं production budget कि हमें कितनी unit produce करनी है यह कैसे बनता है sales 1,40,000 plus closing stock तो finished goods का जो closing stock है वो है 25,000 unit यह भी हमें बनाना पड़ेगा जो 1,40,000 unit है वो भी बनानी पड़ेंगी और 25,000 closing stock भी बनानी पड़ेंगी 1,65,000 इसमें से opening stock मैं minus कर देता हूँ 20,000 units इसका मताब जो मुझे output करना है वो output या production जो करना है वो मुझे 1,45,000 units का output करना है तो मैंने पहले sale budget बनाया उसके बाद मैंने production budget बनाया question में हमसे पूछा जा रहा है raw material कितना खरीदना है तो इसके बाद मैं क्या बनाता हूँ raw material consumption budget कि raw material कितना consumed होगा raw material हमारे पास दो टाइब का है P और Q तो consumption कितना होगा जितना बनाऊगे बनाएंगे कितना finish goods 1,45,000 units और एक unit में कितना हमारा raw material लगेगा एक unit में कितना raw material लगेगा तो P लगेगा 3 into 3 तो 1,45,000 into 3 तो 4,35,000 पॉन्स हमारा लगेगा P का और प्लस ये तो खरीदना ही है साथ में हमें closing stock भी खरीदना है जो हमें बना रखा है बता रखा है 30,000 units माइनस opening stock खरीदने की जोद नहीं है जो है 54,000 units तो 4,35,000 प्लस 30,000 माइनस 54,000 तो 4,11,000 units हमें purchase करना पड़ेगा ये हमें purchase करना पड़ेगा product P के लिए अगर हम बात करें purchase करना पड़ेगा product P के लिए Q के लिए कितना purchase करना पड़ेगा उसके फिले हम देखते हैं कि production कितनी हुए 1,45,000 और एक unit में Q का कितना माल लगता है 1,5 तो 1,45,000 units और एक unit में 1,5 तो total consumption होगी 2,17,500 points की इसमें हम plus कर देंगे closing 66,000 माइनस कर देंगे opening 33,000 तो हमारे पास आ जाएगा 2,50,500 यह हमारा 25 बजट हो गया तो question में हमें B part में पूछा था कि 25 units में बताईए rupees में भी बताईए तो यह 25 हमारी हो गया product B और P और Q और cost पर पॉन 6 रुपे दीवी हैं और 4 रुपे तो 6 और 4 के हिसाब से हमारी जो total cost आ जाएगी 10,002,000 और 4,11,000 इंटो 6 24,66,000 product B और Q इन दोनों का अगर हम total कर दें 34,68,000 की हमें raw material की costing पड़ेगी जिसमें P और Q को दोनों को मिला दिया गया है अब हमसे पूछा है capacity utilization कितना है तो बच्चो capacity utilization के लिए हमें ये देखना पड़ेगा कि कितने गंटे काम किया जा सकता है और हमने कितने गंटे काम किया है तो total कितने hours available है और हम लोगोंने कितने गंटे काम किया है total हमारे पास जो worker है वो कितने है बता रखा है हमें machine shop में 600 आदमी काम करते हैं हमरे पास machine में और assembly में total capacity कितनी है तो एक आदमी कितना काम कर सकता है एक साल में हमें बता रखा है कि वन वीक में फाइव डेज वन डे में एट आर्स वन डे में एट आर्स एसा एसा 52 वीक्स यह हमारे टोटल आर्स हैं जो अवलेबल है इसमें से लीव एक्सेट्रा के 96, 80 और 64 240 आर्स हमारे वेस्ट हो जाते हैं तो टोटल 1840 आर्स हमारे काम में आते हैं तो 1840 आर्स एक आदमी एक साल में काम करता है तो मशीन में एक साल में एक आदमी 1840 आर्स काम करता है और आदमी हैं 600 तो टोटल हमारे पास जो अविलेबल आर्स हैं वो हैं अविलेबल आर्स 11,4000 और असेम्बली में 1840 आर्स इंटो 180 एंप्लोईज हैं तो 331,200 आर्स हमारे पास अविलेबल हैं असेम्बली में अब हम ये देखते हैं कैपिसिटी यूटिलाजेशन के लिए कि हम लोगों ने काम किया कितना एक्च्वल वर्किंग आर्स तो कितने घंटे हम लोगों ने काम किया हमने जो यूनिट बनाई हैं मशीन में मशीन शॉप में मशीनिंग में हमें बता रखा था हमने कैलकुलेशन करी वर्किंग नोड में मैं निकाल लेता हूं मशीन शॉप में हम लोगों को साथ घंटा एक यूनिट के लिए काम करना पड़ता है तो हमारे पास जो टोटल आउटपुट है हमारा जो प्रोड़क्शन बजट बताता है वो बताता है 145,000 यूनिट सम बनाएंगे और एक यूनिट में हमें साथ घंटे लगते हैं मशीन में तो एक्च्वल वर्किंग आर्स हो गए हमारे 145,000 इंटू 7 10,15,000 आर्स हमने काम किया काम कर सकते थे 11,4,000 आर्स किया 10,15,000 आर्स तो परसेंटेज कितना काम किया एक्च्वल टाइम अपोन अवलेबल टाइम इंटू 100 तो हम लोगों ने कितने परसेंट काम किया कितने परसेंट हमने कैपिसिटी को यूज करा तो यह आ जाएगा 10,15,000 डिवाइड वाइड वाई इंटू 100 तो हम लोगों ने 91.94 परसेंट काम किया मशीन में इसी तरीके से हम लोग एक्च्वल वर्किंग टाइम असेंबली का देखते हैं तो हमारा जो आटपुट है वो तो यही है 1,45,000 यूनिट्स और एक यूनिट में 2.5 आर्स लगते हैं तो 1,45,000 यूनिट्स इंटू 2.5 तो हमने 3,62,500 जितना टाइम अविलेबल था उससे ज्यादा का काम हमने कर डाला तो एक्च्वल टाइम हमारा ज्यादा हो गया अविलेबल से एक्स्ट्रा काम कर दिया हमने 109.45 परसेंट हम लोगोंने क्यापिसिटी को यूज कर रहा है तो हमसे बहुत सारी बाते इस कोशन में पूछी कई थी आप लोगों को बहुत ध्यान से इसको समझना है अगर अच्छे ससन में नाया तो इस कोशन को एक बार फिर से समझिए फिर से वीडियो को देखिए अपने हाथ से कोशन को solve करिए जब तक इसको एक दो बार question को solve नहीं करेंगे आपको बहुत अच्छे से समय में नहीं आएगा question में थोड़ी information जादा थी हमारा next budget है selling and distribution overhead budget इसके अंदर हम selling expenses को देखेंगे यह जो budget है यह हमें expenses के लिए बताता है कि selling expenses कितने हमारे लगेंगे तो यह sale budget के हिसाब से हम बना लेंगे question number 12 में हमें बता रखा है कि sales budget बनाईए और हमें expenses बता रखें कितने कितने expense होने की उम्मीद है commission कितना देंगे travel sale को कितना commission देंगे expenses कितने होंगे और sale कितनी होने की उमीद है हमें sales overhead budget बनाना है sales overhead budget advertisement 2500 रुपीज salary 5000 expenses 1500 counter counter salesman expenses DA allowance अगेरा 6000 यह तो सब कुछ normal देही रखा है अब है commission of counter salesman salary 1% of total sales value commission to counter salesman 1% of total sales value commission to counter salesman 1% of sales तो जो sales हमारी है counter sales वो है 80,000 अलग अलग हमें बता रखी है अलग अलग estimated sales अगर है sales during the year अगर यह है 80,000 तो इसके उपर 1% हमारा commission आ जाएगा which will be 800 और traveling commission traveling यह आजाएगा 10% of sales जो इसकी sales है वो है 10% 10,000 का 10,000 का 10% 1,000 expenses है 5% 500 तो total हमारा जो overhead होने की उम्मीद है 2500 5000 1500 6000 यह तो हमें हर एक situation में दिया यह है यह total आ गया 15,000 plus 800 plus 1000 plus 500 तो 17,300 हमारा total first option number 1 second और third तीन estimation हमारे तो first estimation में हमारा total cost 17,300 होगा second estimation में हमारे पास sales counter एक लाग दस जार रुपे की है commission to counter salesman sales का 1% तो एक लाग दस जार का एक लाग दस जार का एक पर्सेंट क्यों हो जाएगा 11,000 और 10% traveling salesman 15,000 का 10% 1500 तो 15,000 का 5% 7500 तो 15,000 प्लस ग्यारा प्लस ग्यारा प्लस ग्यारा सो प्लस पंदरा सो प्लस 750 तो 18,350 रुपे होने की उम्मीद है second situation में अब हम third situation की बात करते है third situation में हमारी counter sale हो सकती है 1,40,000 तो total cost 15,000 तो यह आईगी आईगी अब counter sale 1,40,000 है इसका 1% 1400 और जो salesman की sale है 20,000 उसका 10% 2,000 और 20,000 का 5% 1,000 और total हमारी जो cost होने की उम्मीद है वो है 19,400 तो बच्चो हम लोगों ने तीन तरीके से अलग-अलग लेवल पर calculate किया कि कितना sales अबरेट होने की उम्मीद है तो हमने question number 12 में sales अबरेट बजट बनाना सीखा अबरेट तो हमने की रही जड़ बनाना सीखा